क्योंकि जैसे ही आप इसकी बात करोगे कि ये गांधी को बचाया जा सकता था, चूके हुई, तो लोग बोले इसके लिए जिम्मेदार कौन? तो इसके लिए दो नाम सामने आएंगे, प्रधानमंत्री नेहरू थे वो भी जिम्मेदार बनेंगे और सरदार पटेल भी जिम्मेदार बनेंगे क्योंकि वो गृह मंत्री थे।
जी।
तो आपका जो एजेंडा है कि गांधी की हत्या के नाम पे हिंदुत्व को बदनाम करने का, जो कहते हैं ना बंदूक की नोक इस तरह मुड़ जाएगी, तुमने क्यों नहीं बचाया?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
मदन लाल पाहवा ने बम भी लगा दिया, बम फट भी गया, लेकिन आवाज उतनी हुई नहीं, तो भगदड़ हल्की सी मची।
ठीक है। हम्म।
तो गांधी ने कहा बैठो बैठो, इतने से डर जाएंगे तो क्या हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ। पंचगनी में गांधी के पीछे चाकू लेकर दौड़ा मारने के लिए, फिर मैंने उसको पकड़ लिया गोडसे के हाथ को, और उसका हाथ इतनी जोर से पकड़ा कि उसके हाथ से चाकू निकल गया और मैंने बचा लिया।
अच्छा।
मन गढ़ंत कहानियां बनाने वाले लंपट लोग हैं, ये अपने चीजों को सही साबित करने के लिए किसी भी स्तर पर उतर सकते हैं।
हम्म। जी।
वो बीजेपी के भी नहीं हो सकते क्योंकि बीजेपी का भी गठन नहीं हुआ था, वो भारतीय जनसंघ के भी नहीं हो सकते क्योंकि जनसंघ भी नहीं बना था।
हाँ।
तो भाई वो लोग कौन थे जो गोडसे के नाम पे एलिट क्लास के लोग सुबक रहे थे?
Welcome to the Abhijit Chavda Podcast. My guest today is Mr. Prakhar Shrivastava, who is a senior consulting editor at DD News and he's the author of a new book on Mr. Gandhi called Hey Ram. Please subscribe and enjoy the conversation. Prakhar Shrivastava ji, welcome to the podcast. आपका बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।
तो आज हम इस बुक के बारे में बात करने वाले जो आपने रिसेंटली पब्लिश की है, इसका नाम है हे राम, ऑथर Prakhar Shrivastava जी। तो आ, इसमें बहुत सारी मिथ्स आपने ब्रेक किए और बहुत सारे नए आपने एविडेंस निकाल के दिए हैं अबाउट ये मोहनदास गांधी जी की हत्या के बारे में।
हम्म हम्म हम्म
तो अब हम डिस्कस कर रहे थे कि हम तीन मिथ्स के बारे में मेनली डिस्कस करेंगे।
हम्म
पहला मिथ ये है कि लोग कहते हैं कि गोडसे ने जिन्ना को क्यों नहीं मारा, गांधी गांधी जी को क्यों मारा।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, जो पहला ये बार बार बात की जाती है ना कि गोडसे अगर देशभक्त था तो गांधी को क्यों मारा, क्योंकि उस समय दुश्मन तो जिन्ना थे जिन्होंने पाकिस्तान बनाया और जिनके पाकिस्तान की मांग की वजह से लाखों हिंदू मारे गए।
हम्म बिल्कुल। हाँ।
तो जाहिर तौर पर गोडसे को पहले तो जिन्ना को मारना चाहिए था, बात तो बिल्कुल सही है।
हम्म।
लेकिन जो ये सवाल उठाते हैं उनको शायद ये जानकारी नहीं है कि गोडसे का जो पहला प्लान था, गोडसे सबसे पहले जिन्ना को ही मारना चाहता था।
हम्म।
तो मैं थोड़ा सा उसका अगर मैं आपको बैकग्राउंड बताऊं कि फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स के आसपास गोडसे और उसका जो साथी था नारायण आप्टे, जो जिसको गांधी हत्याकांड में गोडसे के साथ फांसी की सजा हुई, ये दोनों मिलकर अखबार चलाते थे।
हम्म। हम्म।
उस अखबार का नाम था अग्रणी।
अच्छा।
बाद में जब उस पर बैन लगे और बाद में जब उस पर बहुत जुर्माने लगे तो उसके बाद उस अखबार का नाम बदल के उन्होंने हिंदू राष्ट्र कर दिया।
हम्म।
तो ये अखबार चलता था, अखबार के अंदर वो जिन्ना के खिलाफ भी बहुत तीखी भाषा का इस्तेमाल करते थे। गोडसे उसका एडिटर था उस अखबार का, और गांधी के खिलाफ भी बड़ी तीखी भाषा का इस्तेमाल करते थे लोग।
अच्छा।
तो जब अखबार इनका चल रहा था और आखिरी में आते आते जब 47 का समय आया और नोआखली के दंगे अपने उफान पे थे जो अक्टूबर से शुरू हुए थे जनवरी 47 तक चल रहे थे, तब इनके थोड़ा सा जो इनका एक तरीका था कि हम एक अखबार के जरिए, न्यूज़पेपर के जरिए गोड्स गांधी और जिन्ना के खिलाफ जो मुहिम चलाते थे, वो जब इनकी वो लगा कि इससे कुछ काम नहीं चल पा रहा, तो इनके दिमाग में कुछ कुछ नया करने के दिमाग में इनके आइडियाज आने लगे।
हम्म। अच्छा।
ये जो इनकी लाइन थी जर्नलिज्म की या ये हिंदू महासभा के जो एक्टिविस्ट थे, ये उस लाइन को छोड़कर कुछ हिंसा का रास्ते की तरफ चलना गोडसे और आपटे ने उस वक्त का उस वक्त तक मन बना लिया।
अच्छा।
तो जुलाई 1947 जब भारत आज़ाद होने में सिर्फ एक महीना बचा था, तो इनके दिमाग में तरह तरह के आइडियाज आ रहे थे कि क्या किया जाए, हम कैसे करें।
हम्म। हाँ।
तो इन्होंने कहा जो पहला आइडिया था, और खासकर ये आइडिया गोडसे से पहले नारायण आप्टे का ये आइडिया था, जो दोनों दोस्त थे, तो इनका आइडिया ये था कि हम जिन्ना को खत्म कर दें।
अच्छा।
तो नारायण आप्टे ये अपने इस आइडिया को कई लोगों तक डिस्कस करता था। पुणे की जो जिन लोगों के बीच में इसका उठना बैठना था, उनके बीच में बार बार बोलता था कि जिन्ना को मार देना चाहिए और मैं इस काम को कर सकता हूँ और ये मेरे पास प्लान है।
हम्म।
कुछ कुछ प्लान जिन्ना के प्लान, जिन्ना को मारने का प्लान का करता रहता था।
हम्म।
तो ये जानकारी मुकुंद मालवीय को हो गई।
अच्छा।
तो मुकुंद मालवीय जो थे वो महामना मदन मोहन मालवीय के बेटे थे, जिनको भारत रत्न दिया मोदी सरकार ने, तो हिंदू जिन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, तो उनके बेटे थे मुकुंद मालवीय।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो मुकुंद मालवीय को ये जानकारी मिल गई कि यार एक पूना में दो लड़के हैं, उनमें से एक नारायण आप्टे जो है वो जिन्ना को मारने की बात करता, उसके पास जिन्ना को मारने का कोई प्लान है।
अच्छा।
तो ये बात मुकुंद मालवीय ने एक दादा महाराज, एक वैष्णव सेक्ट के बहुत बड़े धर्मगुरु होते थे, मतलब कहते हैं उस जमाने में उनकी जो सालाना आमदनी थी वो दस लाख, चार लाख, चार से दस लाख रुपए की सालाना चढ़ावा आता था फोर्टी सेवन, फोर्टी एट में।
उस समय। अच्छा।
और वो पायलट भी थे और बड़े उनके बारे में बहुत बड़े एक धर्मगुरु थे, दादा महाराज के नाम से उनको जाना जाता था।
हम्म।
तो वो नोआखली होकर आए थे जब नोआखली में दंगे हुए थे, तो उनको नोआखली में उनको एक कार्य मिला था कि जिनको जबरदस्ती हिंदू से मुसलमान जिन लोगों को बना दिया गया है उनको शुद्धिकरण करके वापस हिंदू धर्म में लाना, इस कार्य के लिए उन्हें भेजा गया था।
अच्छा। अच्छा।
तो जो दादा महाराज थे उन्होंने नोआखली में हिंदुओं के ऊपर बुरी तरह से अत्याचार होते हुए देखा था अभिजीत जी, तो उनका दिल भी एकदम बड़ा ही पसीज गया था और वो पसीजना तो मैं गलत शब्द कह रहा हूं, उनके दिल में आक्रोश आ गया था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो वो भी बदला बदला लेने का उनका मन बन गया था कि हमने जो अत्याचार हिंदुओं पर हुए हैं नोआखली में उसका बदला लिया जाना चाहिए।
अच्छा।
तो ऐस और वो कहीं ना कहीं चूंकि सुहरावर्दी की देखरेख में नोआखली में नरसंहार हुआ था, सुहरावर्दी जाहिर तौर पर मुस्लिम लीग का नेता, मुस्लिम लीग के सबसे बड़े नेता मोहम्मद अली जिन्ना थे, तो कहीं ना कहीं उसके मन में जिन्ना, सुहरावर्दी इनके लिए नफरत का भाव दादा महाराज के मन में आ चुका था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ऐसे में जब मुकुंद मालवीय जानकारी देते हैं, दादा महाराज बॉम्बे में रहते थे जिसको हम मुंबई कहते हैं, तो मुकुंद मालवीय जब ये जानकारी दादा महाराज को देते हैं कि पुणे में एक व्यक्ति है, वो दो लड़के हैं जो दो युवा हैं जो जिन्ना को मारने का प्लान बना रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो दादा महाराज को जब नारायण आप्टे का नाम मुकुंद मालवीय से मालूम पड़ता है तो खुद होकर दादा महाराज जो है वो इनसे संपर्क साधते हैं, गोडसे और नारायण आप्टे से।
जी।
और कह उनसे जब बातचीत होती है तो कहते हैं कि हाँ हम मारने का प्लान है। तो बोलते क्या मारने का प्लान है, कैसे मारोगे, जो भी जरूरत होगी मैं तुम्हारे साथ हूँ।
हम्म।
दादा महाराज बोलते जिन्ना को मारने के प्लान में।
अच्छा। अच्छा।
तो उस वक्त क्या होता था, तो इनको मारने का जो प्लान इन्होंने दादा महाराज को बताया कि हम जिन्ना को कैसे मारेंगे, तो उस समय जिन्ना पाकिस्तान नहीं गया था, वो दिल्ली में ही रहता था और दिल्ली में उसकी कोठी होती थी और दिल्ली का एक होटल था, उसके अंदर वो अक्सर जो है वो अपने मुस्लिम लीग के नेताओं के साथ बैठक करता था कि भाई पाकिस्तान में हम क्या प्लान होगा, क्या हमारा आगे की रणनीति होगी।
हम्म। अच्छा।
पाकिस्तान बनना तो तय हो चुका था। तो ये जुलाई के जुलाई महीने के आखिरी की बात है।
अच्छा।
तो और मुस्लिम लीग का जितना उस समय की लीडरशिप थी वो सब दिल्ली में रहती थी, क्योंकि ये तो वेल नोन फैक्ट है जिसको मैं बार बार कहता हूँ कि पाकिस्तान बनाने वाले पाकिस्तान के मुसलमान नहीं थे, पाकिस्तान बनाने वाले हिंदुस्तान के मुसलमान थे।
अच्छा।
यूपी के मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाया, महाराष्ट्र के मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाया, बंगाल, बिहार और दिल्ली और दक्षिण भारत तक के मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाया।
हम्म।
ये कोई पाकिस्तान बनाने वाले लाहौर कराची के मुसलमान नहीं थे, ये हमारे यहाँ के मुसलमान थे और यहीं रह गए इनमें से काफी।
जी।
तो दिल्ली में पूरी मुस्लिम लीग की लीडरशिप थी, चाहे वो मोहम्मद अली जिन्ना हो, चाहे वो लियाकत अली खान हो, चाहे मोहम्मद इस्माइल खान हो, चाहे वो अन्य बड़े नेता हो, तो इन सबकी बैठकें यहाँ पर होती रहती थी।
अच्छा। हम्म।
तो इनका ये प्लान था गोडसे और आप्टे का कि हम मोर्टार लेंगे और मोर्टार से जहां मुस्लिम लीग की बैठक हो रही होगी उस पर हम हमला कर देंगे।
अच्छा।
तो ना केवल जिन्ना मारा जाएगा बल्कि लियाकत अली खान और जो बड़ी लीडरशिप है आ, मुस्लिम लीग की वो सारी मारी जाएगी।
हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा।
तो दादा महाराज को ये प्लान बड़ा पसंद आया।
ठीक है।
तो दादा महाराज ने कहा कि इसके लिए क्या तुम्हें जरूरत है? बोले इसके लिए हमको मोर्टार की जरूरत है।
मोटर।
तो बोले मोर्टार कैसे लोगे तुम?
हम्म।
तो इन्होंने कहा कि गोवा में हमारे कॉन्टेक्ट्स हैं पुर्तगाली कुछ सैनिकों से, जो क्योंकि ये सभी को मालूम था कि पुर्तगाल में उस समय सॉरी गोवा में उस समय पुर्तगाल का शासन था।
बिल्कुल।
तो कुछ पुर्तगाली सैनिक जो थे वो अपनी सेना का सामान ब्लैक मार्केट में बेचते थे, तो इनके वहां पर कुछ लिंक थे गोवा में।
ठीक है। अच्छा।
तो इन्होंने दादा महाराज को कहा कि हम पुर्तगाल की कुछ सेना के कुछ सैनिकों के संपर्क में हैं और उनसे हमें ये मोर्टार मिल सकते हैं, इसके लिए हमें पांच हजार रुपए चाहिए।
हाँ। ठीक है।
तो इन्होंने दादा महाराज ने उस जमाने में पांच हजार रुपए इनको दे दिए।
ठीक है।
लेकिन ये जिन्ना को मार पाते, ये बात अगस्त के फर्स्ट वीक तक दादा महाराज ने इनको पैसे दिए।
ठीक है।
तो जब तक ये गोवा से में जाकर वो हथियार मोर्टार ले पाते हमला करने का, या वो तैयारी कर पाते, उसके पहले ही 11 अगस्त को जिन्ना और उसके जितने साथी मुस्लिम लीग के लीडर थे वो कराची चले गए, वो पाकिस्तान चले गए, तो वो मौका चूक गया।
चल गए। अच्छा।
फिर एक दूसरा जिक्र और आता है, यहाँ भी इनके दिमाग का फितूर जिसको कहते हैं ना, ये निकला नहीं था इनका कि हम जिन्ना को मारेंगे।
हाँ।
उसके बाद फिर एक और जिन्ना को मारने का प्लान बनाते हैं लोग।
अच्छा।
मतलब अभी तक गांधी को मारने का प्लान इनका कहीं नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
मैं आपको अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहा हूँ, गांधी को मारने का प्लान नहीं है।
अच्छा।
फिर इनको एक खबर मिलती है कि जिन्ना जो है अक्टूबर में स्विट्जरलैंड जाना चाहते हैं।
हम्म। अच्छा।
अब इसको लेकर लोग कह सकते हैं कि यार ये कुछ इस बात में क्या सच्चाई है कि वो स्विट्जरलैंड तो कभी गए नहीं, लेकिन वो स्विट्जरलैंड जाना चाहते थे।
हम्म।
कि मैं उसकी वजह बताता हूँ। ये डोमिनिक लापेर और लैरी कॉलिंस ने अपनी बुक जो लिखी है फ्रीडम एट मिडनाइट, उसके अंदर भी इसका जिक्र आता है। तो जिन्ना को चूंकि टीबी की बीमारी थी और उस समय टीबी का सबसे दुनिया भर में सबसे बेहतर इलाज स्विट्जरलैंड के अंदर होता था।
टीबी से। अच्छा।
कमला नेहरू का भी इलाज, जो जवाहरलाल नेहरू की पत्नी थी, उनका वहीं पे हुआ था।
अच्छा।
तो स्विट्जरलैंड में बड़े इस तरह के सेंटर्स बने हुए थे जहाँ पे टीबी का इलाज होता था। तो जब अक्टूबर तक, सितंबर अक्टूबर में जिन्ना का प्लान था कि वो टीबी का इलाज करवाने के लिए अपना स्विट्जरलैंड जाएंगे, लेकिन उसी बीच आ, आ, ये लोग एक प्लान बना लेते हैं गोडसे आपटे कि हम किसी तरह स्विट्जरलैंड पहुंच जाएंगे फंड वगैरह लेकर, दादा महाराज जैसे लोगों से पैसा लेकर स्विट्जरलैंड पहुंच जाएंगे हथियार लेकर, और वहां पर हम जिन्ना को मार देंगे, वहां सिक्योरिटी भी जिन्ना के पास नहीं होगी।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
लेकिन इनकी किस्मत फिर वहां पर इनको दगा दे गई, क्योंकि सितंबर अक्टूबर में जब जिन्ना स्विट्जरलैंड जाने का सोच रहे थे तभी कबायली सेना के, कबायलियों के भेष में पाकिस्तानी सेना ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया।
जी।
तो जिन्ना जो है वो पाकिस्तान की जो ये पूरी स्थिति थी उसमें उलझ कर रह गए।
अच्छा।
तो बहुत दिनों तक वो उसमें उलझे रहे। और आपको याद होगा कि जब ये पूरा चलता है तो अंत में अंतिम समय में मरी चले जाते हैं।
मरी, हाँ।
मरी जो पाकिस्तान का एक हिल स्टेशन है, क्योंकि वो टीबी के मरीज के लिए बड़ा वैसा माना जाता है कि वहां के वेदर से टीबी की प्रॉब्लम, तो बहुत जब बीमार हो जाते हैं तो मरी चले जाते हैं और वहां से वो पाकिस्तान को चलाने की कोशिश करते हैं।
हाँ।
तो ये फैक्ट है कि उनकी बीमारी की हालत में कहीं और वो जाना चाहते तो पहला स्थान उनका स्विट्जरलैंड था।
हाँ।
तो इनका प्लान ये था कि स्विट्जरलैंड जाकर जिन्ना को मारेंगे, लेकिन वो भी इनका पूरा नहीं हो पाया। तो कहने का मतलब यह कि इन्होंने गांधी को मारने से पहले दो बार, एक नहीं दो बार मोहम्मद अली जिन्ना को मारने का भी प्लान बनाया था, लेकिन वो प्लान सक्सेसफुल नहीं हो पाया। ये
तो ये बात किसी को पता क्यों नहीं है?
ये बात ऐसा नहीं है कि पता नहीं है, क्योंकि जब गांधी की जांच, गांधी की जब हत्या हो गई और पुलिस ने जब जांच की तो पुलिस ने दादा महाराज को भी गिरफ्तार कर लिया, उनका भी उन्होंने पूछताछ करी, उन्होंने मुकुंद मालवीय से भी पूछताछ करी, उन्होंने इन लोगों के भी बयान लिए, इन्होंने इनके साथियों के भी बयान लिए, सारे बयान में सब ये जिक्र आता है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
मैंने पूरे डॉक्यूमेंट्स देखे हैं जिसमें दादाजी महाराज का जो बयान पुलिस के सामने है, यहाँ तक कि जो लाल किले में जो कोर्ट बनी थी गांधी हत्याकांड की विशेष अदालत का जो गठन हुआ था, उसमें दादाजी महाराज की जो गवाही है उसके अंदर वो कहते हैं कि जिन्ना की हत्या के नाम पर मुझसे पांच हजार रुपए लेकर गए थे आपटे और गोडसे।
अच्छा अच्छा। हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा।
ये कोर्ट के अंदर गवाही में कहा है, ये पुलिस के रिकॉर्ड में है, ये कोर्ट के रिकॉर्ड में, ये इंक्वायरी के रिकॉर्ड में है।
तो सर सारे रिकॉर्ड्स है।
अब ये नेशनल आर्काइव में पड़ा हुआ है।
अच्छा।
उस वक्त जितने अखबार गांधी मर्डर केस को कवर कर रहे थे, कोर्ट की कार्रवाई को, उन सब के अंदर एक खबर छपी हुई है।
हम्म।
लेकिन ये जिसको कहते हैं ना बहुत ही देसी भाषा में कहावत कहूं मैं आपके सामने कि अच्छा अच्छा गप गप कड़वा कड़वा थू थू, मतलब अच्छा अच्छा जो है वो खा लो और जो कड़वा कड़वा है वो थूक दो।
हम्म।
तो ये जो लेफ्ट लिबरल जिसको मैं लिबरू गैंग कहता हूँ, तो ये जो लेफ्टिस्ट हिस्टोरियन है और लेफ्टिस्ट जो विचार, ये क्या करते हैं कि अब पिक एंड चूज वाला गेम चलता है इनका कि यार हमें ये हिस्सा गोडसे की लाइफ से उठा के दुनिया को बताना है कि फला संगठन का मेंबर था, फला इसकी विचारधारा ये थी, लेकिन उसने कभी जिन्ना को मारने का प्लान बनाया था ये नहीं बताते।
हम्म। पिक एंड चूज हाँ। नहीं बताएंगे।
मैं कोई गोडसे का समर्थन नहीं करता, ना आप करते हैं, लेकिन अगर गोडसे का एक पक्ष ये मालूम पड़ेगा कि वो जिन्ना को मारने का प्लान बना रहा था तो शायद एक अलग परिप्रेक्ष्य में उसको देखने की कोशिश होगी, लेकिन ये चाहते नहीं है कि पूरा सच सामने आए, हत्यारे का भी सच पूरा सामने आए, ये नहीं चाहते हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
और गांधी हत्याकांड की पूरी पड़ताल भी दुनिया के सामने आए, ये नहीं चाहते हैं, इसलिए ये तमाम जानकारियां होने के बाद ही छुपा लेते हैं।
हम्म।
मैंने 17-18 साल करीब करीब इस पुस्तक को लिखने में रिसर्च किया और मेरा नाम ही इस पुस्तक का नाम है हे राम गांधी हत्याकांड की प्रमाणिक पड़ताल।
जी।
तो लोगों ने बोला था गांधी हत्या की, गांधी हत्याकांड की प्रमाणिक पड़ताल बड़ा ही एकदम वैसा नाम लग रहा है, कुछ कैची नहीं है। मैंने कि नहीं, ये प्रमाणिक पड़ताल है, इसलिए मैंने इसके अंदर इसका नाम भी यही रखूंगा, क्योंकि ये सब नेशनल आर्काइव में और ये सब भारत सरकार के जो रिकॉर्ड्स हैं उसके अंदर ये सब चीजें मौजूद हैं जिसको छुपा लिया गया, तो ये सच सामने आना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
मतलब गांधी हत्याकांड की बात हो तो पूरे 360 डिग्री में होना चाहिए उस पर बातचीत।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये नहीं होना चाहिए कि हम ये हिस्सा गांधी हत्याकांड से उठा लेंगे और बाकी चीजों में मिट्टी डाल देंगे हम, ये कोशिश नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल।
तो ये कोशिश गांधी हत्याकांड में लगातार सत्तर पचहत्तर साल से हो रही है।
तो मतलब सारे के सारे एविडेंस, सारे के सारे सबूत, रिकॉर्ड्स है हमारे पास, लेकिन हमारे जो महान हिस्टोरियंस है उन्होंने उसके बारे में बिल्कुल बात नहीं की है और टेक्स्ट बुक्स में वो सब नहीं आता है जहां से सब पढ़ते हैं।
बिल्कुल। हम्म। हाँ, कहीं नहीं आएगा, वो कहीं नहीं आएगा।
हाँ।
वो गांधी हत्याकांड की जब बात करेंगे, जब भी देखिए ये गांधी हत्याकांड की जब भी बात करते हो बड़ी हंसी आती है। मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मतलब 20 साल 22 साल मुझे जर्नलिज्म करते हुए, मैंने स्ट्रीम का जर्नलिज्म करते हुए हो गए, और मुझे बड़ी हंसी आती है जब गांधी, जब भी 30 जनवरी आती है तो भारत की लगभग सभी वेबसाइट पे ये आर्टिकल अलग अलग नाम से लोग छापते हैं, एक दूसरे को कॉपी पेस्ट करते हैं कि रिसर्च करते हैं कि एक दूसरे को, मैं खुद नहीं जानता कि कॉपी पेस्ट भी करते हैं, मैं तो कॉपी पेस्ट ही करते होंगे।
हम्म। हम्म।
एक आर्टिकल 10-12 वेबसाइट में जरूर छपता है, चाहे वो हिंदी की हो चाहे वो अंग्रेजी की हो।
हम्म।
वो छपता है कि नाथूराम गोडसे ने गांधी को मारने के लिए पहले भी 4 बार प्रयास किया है, 4 बार कोशिश की है।
अच्छा। हाँ।
तो अब उस कोशिश ये क्यों छापते हैं, मैं आपको इसका भी वजह बताऊंगा। पहले बताता हूँ 4 बार की हत्या की क्या कहानी बताते हैं।
हाँ।
ये बताते हैं कि पंचगनी और सेवाग्राम, एक बार पंचगनी में गोडसे ने गांधी को मारने की कोशिश की 1944 आई थिंक, और एक बार सेवाग्राम में 46 में मारने की कोशिश की, और फिर एक बार बताते हैं 20 जनवरी दो हजार, बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को मारने की कोशिश की, और एक 30 जनवरी को मारने में वो कामयाब हो गया।
ठीक है।
तो 30 जनवरी को तो मारने में कामयाब हो गया तो दुनिया जानती है। 20 जनवरी 1948 को भी गोडसे ने मारने की कोशिश की थी गांधी को, ये भी सत्य है, इसके बारे में हालांकि कम लोग जानते हैं।
ठीक है। ठीक है।
लेकिन ये पंचगनी और सेवाग्राम की जो कहानी करते हैं, ये कहानी कब की है?
हाँ।
44 और 46 है ना, इस, इस समय की ये वो कहानी करते हैं।
ठीक है। ठीक है। हाँ।
क्यों करते हैं? कि ये दुनिया को ये साबित कर सके कि गोडसे ने गांधी को मारने का फैसला तो 44 में ले लिया था, तब तो ना पाकिस्तान बना था, ना पाकिस्तान को 55 करोड़ रुपए देने की कोई जिद थी गांधी की, ये तो तभी से गांधी के पीछे पड़ा था, ये तो तभी से गांधी से नफरत करता था।
अच्छा, ठीक है। हम्म। हम्म। अच्छा, अच्छा।
तो ये जो गोडसे ने अपनी वजह बताई है गांधी की हत्या की कोर्ट में, और जो निकल कर भी जांच की, जो जितनी इन्वेस्टिगेशन से निकल कर आती है कि गांधी की हत्या का फैसला वो उस दिन करता है जब गांधी जनवरी के दूसरे हफ्ते में जब अनशन का ऐलान करते हैं, तो उनके अनशन के सामने का एजेंडा तो ये होता है कि दिल्ली में शांति स्थापित हो जाए, मुसलमान सुरक्षित हो जाए, मस्जिदों की मरम्मत हो जाए, दरगाहों की मरम्मत हो जाए, लेकिन अंदर खाने में जो उनका हिडन एजेंडा होता है वो पचपन करोड़ रुपए पाकिस्तान को देने का होता है।
हाँ। हम्म। हाँ।
और ये सारे लोग उस वक्त के जर्नलिस्ट समझ रहे थे, क्योंकि ये सिर्फ एक अखबार ने, कई दर्जनों अखबार ने लिखा है कि गांधी पचपन करोड़ रुपए देने के लिए अनशन कर रहे हैं। तो गोडसे खुद जर्नलिस्ट था, तो जब वो सेकंड वीक में जब उसको एक खबर मिलती है कि वो उसके अखबार में टेलीप्रिंटर पे जब खबर आती है कि गांधी पचपन करोड़ रुपए के लिए अनशन कर रहे हैं, तब वो गांधी को मारने का फैसला करता है कि अब हम गांधी को मारेंगे।
हाँ। अच्छा। हम्म।
उसके पहले गांधी को मारने का कोई ऐसा उसका प्लान नहीं होता। वो तो जिन्ना जो सब मैंने आपको बताया उस तरह का प्लान था। हैदराबाद में उसने एक हमले का प्लान बनाया था। एक प्लान उसका ये भी था कि जो ट्रेन से जो पाकिस्तान के हिस्से की युद्ध सामग्री थी, जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो सेना का सामान भी बटा था, तो पाकिस्तान जो का हिस्से का जो सैनिक सामान है वो जब पाकिस्तान जा रहा होगा ट्रेन में तो उस ट्रेन को उड़ा देंगे। तो इस तरह के कई उसने प्लान बनाए थे। गांधी की हत्या का प्लान तब तक नहीं बनाया था, जनवरी के पहले तक उसने।
अच्छा।
तो ये क्या करते हैं, फोर्टी फोर का जो एक कहानी करते हैं कि पंचगनी में गांधी को मारने की कोशिश की, और एक फोर्टी सिक्स की कहानी करते हैं, और ये हर साल तीस जनवरी को ये आर्टिकल छपता है कि गोडसे तो पहले ही गांधी को मारना चाहता था।
हम्म। अच्छा।
अब मैं जब उसके उसमें रिसर्च किया तो पंचगनी में जब वो ये कहानी करते हैं कि गोडसे चाकू लेकर गांधी के पीछे दौड़ा था।
हम्म।
अब अभिजीत जी, आप हिस्ट्री में इतना अच्छा काम करते हैं, दुनिया के गांधी पहले ऐसे नेता हैं जिनका दिन, समय और मिनट एक एक चीज रिकॉर्डेड है।
हम्म। हम्म जी।
चाहे वो संपूर्ण गांधी वांग्मय हो, चाहे वो हर समय लोगों से घिरे रहते थे, सार्वजनिक जीवन में थे, एक एक दिन का रिकॉर्ड उनका मौजूद है। तो पंचगनी के अंदर ये फैक्ट है कि नारायण आप्टे एक विरोध प्रदर्शन करने गया था क्योंकि ये जिन्ना के साथ बातचीत करने के लिए जा रहे थे, तो उसके लिए विरोध प्रदर्शन करने तीस चालीस युवा लेकर गया था, गोडसे उसमें नहीं गया था।
ठीक है, ठीक है। हाँ।
लेकिन ये क्या कहानी बनाते हैं कि गोडसे गांधी को पीछे पंचगनी के अंदर चाकू लेकर दौड़ा।
हम्म। अच्छा।
अब जब आप्टे ने उस दिन धरना प्रदर्शन किया पंचगनी में, तो वो खबर टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी और उसमें बताया कि एक नारायण आप्टे नाम का एक युवक आया था, अपने साथ तीस चालीस समर्थक लाया था, गांधी गो गो बैक के नारे लगाए, गांधी मुर्दाबाद के नारे लगाए, और फिर पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर दिया और बाद में जमानत पर रिहा कर दिया।
हम्म। हाँ। हम्म। ठीक है।
अब मुझे एक चीज बताइए, अगर कोई व्यक्ति, मान लेते हैं नाथुराम गोडसे गांधी के पीछे पंचगनी में सार्वजनिक तौर पर सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में चाकू लेकर दौड़ा था मारने के लिए, तो क्या टाइम्स ऑफ इंडिया का रिपोर्टर इतना मूर्ख था कि वो अगले दिन खबर नहीं छापता और सिर्फ धरना प्रदर्शन ही करता, और भी रिपोर्टर्स थे।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो ये झूठ पंचगनी का वहां पकड़ा जाता है। फिर वहां पर एक भिल्लारे गुरुजी हैं जो ये दावा करते हैं कि पंचगनी में गांधी के पीछे चाकू लेकर दौड़ा मारने के लिए, फिर मैंने उसको पकड़ लिया गोडसे के हाथ को, और उसका हाथ इतनी जोर से पकड़ा कि उसके हाथ से चाकू निकल गया और मैंने बचा लिया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
वो जीवन पर्यंत गांधी को बचाने वाले का तमगा ता, तान कर जो है वो पूरे भारत में घूमे।
अच्छा।
कांग्रेस ने उनको टिकट दे दिया, वो विधायक भी बन गए।
अच्छा।
लेकिन किसी ने भिल्लारे गुरुजी से ये नहीं पूछा कि भैया तुमने गोडसे का हाथ पकड़ा था गांधी को मारने जब चाकू लेकर दौड़ा, तो और किसी ने क्यों नहीं देखा और तुम तमगा लगा। तो ये कहना कि गांधी, हम लोग क्या सोचते हैं गांधीवादी थे भिल्लारे गुरुजी तो सच्ची कह रहे होंगे। अरे भाई कौन, किस किस गांधीवादी ने क्या क्या पाप किए हैं इस देश में हम सबको मालूम है। तो ये पंचगनी की कहानी है, ऐसी सेवाग्राम की एक कहानी ये लोग गढ़ते हैं।
ठीक है। अच्छा।
फिर बाद में 25 साल बाद कपूर कमीशन बना गांधी की हत्या की जांच के लिए, लाल बहादुर शास्त्री जी के समय बना था और फिर इंदिरा गांधी के समय उसकी रिपोर्ट आई। तो कपूर कमीशन ने इन दोनों केसेस की जांच करी, पंचगनी की और सेवाग्राम की।
अच्छा।
तो जो पुलिस वाले वहां पर तैनात थे, जो रिपोर्टर्स वहां पर तैनात थे, जो लोग चश्मदीद थे, उन सबसे उन्होंने पूछताछ करी। और कपूर कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि ये दोनों घटनाएं झूठ हैं, कि पंचगनी में कोई गोडसे ने हमला नहीं किया, सिर्फ एक धरना प्रदर्शन नारायण आप्टे ने किया था।
हम्म। अच्छा अच्छा। ठीक है।
सेवाग्राम में भी गोडसे नहीं था, वो दूसरा व्यक्ति था जिसने गांधी के खिलाफ प्रदर्शन किया था। ये झूठ है, ये कहानी फैलाई जाती है। लेकिन अफसोस अभिजीत जी, हर 30 जनवरी पर ये आर्टिकल हर वेबसाइट और अखबार के अंदर छपता है।
फिर भी? अच्छा।
और आप इनको कहना चाहो कि देखो गलत छाप रहे हो, तो ये आपको गलत साबित करने में तुल जाते हैं।
हम्म।
मतलब कहीं किसी रिकॉर्ड के अंदर नहीं है।
हम्म।
मतलब गांधी क्या खाते थे, गांधी क्या पीते थे। आज सुबह उन्होंने बकरी का दूध पिया, बकरी के दूध के साथ उन्होंने छुआरे खाए, बादाम खाए, या उन्होंने पालक का जूस पिया, संतरे का जूस पिया, कितने औंस संतरे का जूस पिया, ये तक लिपिबद्ध है गांधी का, एक एक दिन का सुबह का नाश्ता।
हम्म। हम्म।
और ये नहीं है कि चाकू लेकर दौड़ा। ये मनगढ़ंत कहानियां बनाने वाले बहरू लंपट लोग हैं।
अच्छा। हम्म।
ये अपने चीजों को सही साबित करने के लिए किसी भी स्तर पर उतर सकते हैं।
जी।
तो ये मिथ बनाते रहते हैं, लेकिन सच सामने नहीं आने देना चाहते।
हम्म। बिल्कुल।
और जो सच सामने लाता है, कोई कोशिश करेगा कि गांधी हत्याकांड के 360 डिग्री आयाम दुनिया के सामने आए तो तत्काल उस पर लेबलिंग कर देंगे, अरे ये तो गोडसे का समर्थक है, ये तो गोडसेवादी है।
हम्म।
अरे भाई, गांधी हत्याकांड की जांच को आप दुनिया के सामने ला रहे हो तो आप गोडसे का समर्थन नहीं कर रहे हो। आप एक वो केस जिसकी, वो हत्याकांड जिसका इस्तेमाल 75 साल बाद तक राजनीति में होता है।
जी जी।
राहुल गांधी का आप बयान देख लीजिए, ये तो गोडसे की, ये तो गांधी की हत्या का विचारधारा का, का समर्थन करने वाले लोग हैं, केस चल रहा है उन पर उस पर। तो आज तक भारतीय राजनीति में गांधी की हत्या का इस्तेमाल होता है, हर बीच में, या ये गांधी के हत्यारों के समर्थक है, इस तरह।
होता है, बिल्कुल होता है।
तो ऐसे में गांधी की हत्याकांड की असली वजह क्या थी, ये जांच तो होना चाहिए, ये सामने आना चाहिए। और जब आप सामने लाने की कोशिश करते हो तो घबरा जाते हो, घबरा के अपनी फ्रस्ट्रेशन में और अपनी कुंठाओं में आपको बोलते हैं अरे तो गोडसे का समर्थक है या ये।
बिल्कुल।
तो ये प्रॉब्लम है। इसलिए कई लोग जिनको सच मालूम था अभिजीत जी, वो इसलिए डरे, वो कोशिश ही नहीं करी यार रहने दो यार, इस पर कौन हाथ डाले, क्योंकि हम इसका सच बताएंगे तो हम पे आरोप लगेंगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये इसलिए सत्तर पचहत्तर साल से चीजें चीजें दबी रही। मेरे ऊपर भी बहुत दबाव आया जब मैं पुस्तक लिख रहा था, तो मेरे मतलब मैं नहीं कह रहा कि वो मेरे दुश्मन थे, इनफैक्ट वो मेरा भला चाहने वाले लोग थे, मेरे सीनियर्स थे, आ, मेरे साथी थे, मेरे जूनियर्स थे, वो मुझे बोलते थे कि देखो ये मत करो, ये गांधी हत्याकांड पे किताब मत लिखो, देखो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तुम पे ठप्पे लगा देंगे।
अच्छा।
मैंने यार मैं फैक्ट्स पे लिख रहा हूँ, जो नेशनल आर्काइव में पढ़ा है मैं उसके आधार पर लिख रहा हूँ, कोर्ट की इंक्वायरी पे लिख रहा हूँ, इंक्वायरी पे लिख रहा हूँ, बयानों पे लिख रहा हूँ। एक सौ चौसठ में बयान लिए पुलिस ने सारे लोगों के, उसके आधार पे मैं लिख रहा हूँ, अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ।
जी। हम्म।
मुझे किस बात का डर है? मैं अगर अपने मन से कोई लिखने लग जाऊं तो वहां मुझे डर है ना।
हाँ।
तो लोगों ने मुझे बड़ा समझाया, लेकिन जब वो पुस्तक आई तो आप, तो उसके बाद लोगों को लगा कि नहीं, मतलब जो भी है मैंने तो अपना लिख, कुछ अपने से नहीं लिखा, जो फैक्ट्स थे मैं उनको बस बताता चला गया।
हाँ। जी।
तो ये सब कई चीजें हैं जो अभी तक लोगों को मालूम नहीं है।
हम्म। जी। दूसरी बात कही जाती है कि अ, 2014 के बाद गोडसे का बहुत अ, अ, क्या बोलते हैं, उनका ग्लोरीफाई कर रहे हैं, हम महिमा मंडन हो रहा है, तो ये सच है क्या?
हाँ, महिमा मंडन। हाँ। देखिए ये है ना, ये भी इनकी लिबरू गैंग की चालाकी है।
हम्म।
ये लोग क्या होता है कि इनको 2014 के बाद जो परिवर्तन हुआ है ना, ये इनको हजम नहीं हो रहा।
हाँ। जी।
तो ये मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए, मोदी सरकार के खिलाफ अपना एजेंडा सेट करने के लिए ये एक ये मुद्दा भी उछालते हैं कि जब से मोदी सरकार आई है 2014 के बाद से, तब से एक तबका है जो गोडसे को कल्ट बनाने पर या उसको ग्लोरीफाई करने पर, उसका महिमा मंडन करने पे तुल गया है और ऐसे सब लोगों की संख्या बढ़ गई है।
हम्म। हाँ।
ये इस गोडसे का नाम का इस्तेमाल करके ये मोदी सरकार को एक विचारधारा को बदनाम करने का ये षड्यंत्र रच रहे हैं।
हम्म।
इनको ये मालूम नहीं है, क्योंकि जब मैं सारे उस समय की रिपोर्टिंग, उस समय के पेपर्स, उस समय की सारे चीजों का अध्ययन जब कर रहा था, तो ये बात निकलकर सामने आती है कि जिस 30 जनवरी 1948 की शाम पांच बजकर सत्रह मिनट पर बिरला भवन में गोडसे ने जब गांधी को तीन गोलियां मारी, उसके तत्काल बाद से एक बड़ा तबका था ऐसा देश में जो गोडसे की विचारधारा का समर्थक था और गोडसे का समर्थन कर रहा था।
हम्म। अच्छा।
अब आप इसको जो भी कह लें, आप दुर्भाग्यपूर्ण कह लें, आप वो आपकी इच्छा है, आप इसको कुछ और कहना चाहें, आप उसकी वो आप कुछ और कह सकते हैं, लेकिन ये सत्य है, इस सत्य से आप पीछा नहीं छुड़ा सकते। तो गांधी की हत्या के बाद से ही कुछ लोग ऐसे इस देश में थे, एक अच्छी खासी संख्या ऐसे लोगों की थी जो गोडसे को अपना हीरो मानती थी, नायक मानती थी।
हम्म।
उसका महिमा मंडन उसी पल से शुरू हो गया था। मतलब गोडसे ने जीते जी अपना महिमा मंडन देख लिया था।
अच्छा।
और इसके लिए फैक्ट्स, मैं तो फैक्ट्स पे बात करता हूं, ये कोई लफाजी नहीं है कि मैंने एक बात कह दी तो उसको कोई मान ले या कोई एक्साइटेड कह रहा है, ये तो फैक्ट्स है।
हम्म।
अब मैं आपको कुछ फैक्ट्स बता देता हूं, ये वेल नोन फैक्ट है, हालांकि उसका बहुत लोग इस बारे में जानते हैं।
जी जी।
गोडसे को जो फांसी की सजा सुनाई गई हाई कोर्ट में, जस्टिस खोसला ने, उनने जजेस डायरी अपनी बुक लिखी है।
हाँ। हाँ। हम्म।
उस बुक में वो लिखते हैं कि जब गोडसे अपना बयान दे रहा था शिमला की हाई कोर्ट में, तो महिलाएं सुबक रही थी, मतलब उनके आंसू निकल रहे थे, पुरुष जो थे वो उनके कफ आ रहा था, खांस खांसी आने लगी थी दुख में, रुमाल ढूंढ रहे थे अपने, और पिन ड्रॉप साइलेंस था और सुबकने की आवाजें आती थी गोडसे जब अपना बयान देता था।
हाँ।
और उन्होंने आगे लिखा कि अगर मैं उस कोर्ट में मौजूद लोगों को जूरी बना देता तो शायद गोड्स गोडसे बाइज्जत बरी हो जाता।
हाँ। अच्छा।
अब ये कौन लिख रहा है? ये कोई Prakhar Shrivastava ने तो नहीं लिखा, या Abhijit Chavda ने भी नहीं लिखा, ये जस्टिस जीडी खोसला ने लिखा है।
हम्म हम्म हम्म।
जस्टिस जीडी खोसला वो व्यक्ति जो हाईकोर्ट का जज है, जो जिसने गोडसे को फांसी की सजा सुनाई, वो अपनी किताब में लिख कर गया है।
जी। हम्म हम्म।
तो जस्टिस खोसला वो व्यक्ति थे जिन्होंने सुभाष चंद्र बोस के साथ आईसीएस की एग्जाम दी थी और क्लियर की थी। वो सुभाष चंद्र बोस के मित्र भी थे, बाद में उनमें प्रतिस्पर्धा भी थी।
अच्छा।
वो आप अनुधर से बात करेंगे तो बताएंगे जस्टिस खोसला के बारे में आपको वो।
ठीक है।
तो ऐसे व्यक्ति थे वो। तो जस्टिस खोसला ने लिखा। अब ये सब बहुत लोगों को ये चीज जानकारी है वो उस जस्टिस खोसला के अंश के बारे में, लेकिन थोड़ा सा आप उसको एनालिसिस करते हैं हम लोग।
हम्म।
वो आज ये जो शिमला में जब हो रहा था, शिमला की कोर्ट में, तो ये आज का शिमला नहीं था।
हम्म। जी। हाँ।
47 में जो शिमला था वो आ, हमारी ग्रीष्मकालीन अंग्रेजों की राजधानी होती थी शिमला।
हाँ हाँ।
शिमला में एलिट क्लास रहता था भारत का, मतलब जजेस की फैमिलीज, ब्यूरोक्रेट्स की फैमिली, बड़े बड़े बिजनेसमैन की फैमिली, अंग्रेज ऑफिसर्स, एंग्लो इंडियंस, उस तरह का एक शिमला में लोगों के रहने वाले थे। तो कोर्ट में जो महिलाएं बैठी थी वो किस बैकग्राउंड की होंगी?
उस बैकग्राउंड से हो गई।
अब वो या तो आरएसएस की मेंबर तो नहीं हो सकते वो लोग, वो आरएसएस पर तो बैन लगा हुआ था उस वक्त।
हम्म।
वो विश्व हिंदू परिषद के भी नहीं हो सकते क्योंकि विश्व हिंदू परिषद का तो गठन ही नहीं हुआ था।
जी।
वो बजरंग दल के भी नहीं हो सकते क्योंकि बजरंग दल का भी गठन नहीं हुआ था। वो बीजेपी के भी नहीं हो सकते क्योंकि बीजेपी का भी गठन नहीं हुआ था। वो भारतीय जनसंघ के भी नहीं हो सकते क्योंकि जनसंघ भी नहीं बना था।
हाँ।
तो भाई वो लोग कौन थे जो गोडसे के नाम पे एलिट क्लास के लोग सुबक रहे थे, जिसका जस्टिस जीडी खोसला एग्जाम्पल देता है।
हम्म।
चलो जस्टिस जीडी खोसला को झूठा मान लेते हैं हम एक मिनट के लिए अभिजीत जी।
ठीक है।
अब हम बात करते करते हैं मौलाना आजाद की।
अच्छा।
अब मौलाना आजाद तो धर्मनिरपेक्षता के लंबरदार हैं इस देश में, पहले एजुकेशन मिनिस्टर मौलाना आजाद।
बिल्कुल। जी जी।
आप और हम क्या लगते हैं?
<laughs> नहीं, कभी नहीं।
वो कभी झूठ बोल सकते हैं क्या? कभी नहीं बोल सकते झूठ। देखिए आप भी सहमत है, मैं भी सहमत हूं।
नहीं।
अब मौलाना आजाद एक पुस्तक लिखते हैं इंडिया मीन्स फ्रीडम, उसके अंदर वो लिखते हैं कि बड़े दुख की बात है कि शिमला के संभ्रांत घराने की लड़की महिलाएं, संभ्रांत घराने मतलब आम elite class, Shimla के एलिट क्लास की महिलाएं गोडसे के लिए स्वेटर बुनकर भेज रही थी।
Elite class,
अब ये तो मौलाना आजाद कह रहे हैं, अभिजीत जी मानना पड़ेगा हमको, तो बिल्कुल मानना पड़ेगा।
मानना पड़ेगा, बिल्कुल मानना पड़ेगा।
तो ये इसका जिक्र और आता है। ये गोपाल गोडसे जो नाथुराम गोडसे का भाई है, ये भी अपनी पुस्तक में लिखता है कि जब गोडसे अंबाला से, चूंकि अंबाला में गर्मी पड़ती है मई मई जून इस महीने में, उसको शिमला हाई कोर्ट भेज दिया गया पेशी के लिए मई में।
जी। हम्म। हम्म।
तो मई में हल्का सा जून के आसपास शिमला में ठंडा हो जाता है।
हाँ।
तो गोडसे के पास गर्म कपड़े नहीं थे, तो शर्ट में जब पहली पेशी हुई तो थोड़ा सा ठिठुरन कांप रहा था, वो कप कपा रहा था।
अच्छा। हाँ।
तो जो महिलाएं थी वो उसको देख के द्रवित हो गई, दुखी हो गई, तो उसके लिए स्वेटर बुनकर भेजे जाने लगे, जिसका उल्लेख मौलाना आजाद कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ठीक है, तो गोडसे को रिक्वेस्ट भेजी जाती थी जेल के अंदर कि आज जो मैंने स्वेटर आपको भेजा वो आज आप पहन कर आना।
तो खुद गोपाल गोडसे लिखता है कि गोडसे, नाथूराम गोडसे ये उनकी बात मान लेता था। किसी महिला ने कहा कि आज गुलाबी रंग का स्वेटर जो मैंने आपको बुन के, तो वो पहन के आ जाता था। फिर कोई बोलते नीला स्वेटर मैंने आपके लिए बुन के भेजा, वो पहन के आना, वो पहन के। बोला क्या फर्क पड़ता है अगर किसी की इच्छा है, उन्होंने स्वेटर मुझे बुन के दिया है, पहनना तो है ही मुझे स्वेटर, ठंड तो लगी रही है, चलो उनकी भी इच्छा रख लेता हूँ, उनकी इच्छा का स्वेटर पहन के पहुंच जाता हूँ, उनका बुना हुआ।
जी।
तो ये एविडेंस मिलते हैं। तो भाई वो स्वेटर बुनने वाले 2014 के लोग थोड़ा थे, वो तो 47, 48 के लोग थे।
जी जी जी।
ये दो, दो एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए। अब तीसरा बताता हूं मैं आपको एग्जाम्पल। आप अंबाला में जब मिलने के लिए जाता है गोडसे परिवार आखिरी बार, जहां पे फांसी दी गई गोडसे को, तो जब वो स्टेशन ट्रेन में होते हैं और मालूम पड़ता है लोगों को कि इस ये वो गोडसे का परिवार, तो लोग अपनी सीटें खाली कर देते हैं। तांगे वाले स्टेशन पर उतरने के बाद जेल तक ले जाते हैं, तो तांगे वाले तांगे का किराया नहीं लेते हैं, होटल वाले खाने का पैसा नहीं देते हैं। जब वो फांसी हो जाती है और जा रहे होते हैं तो गोडसे जिंदाबाद के नारे लगते हैं। चलिए, ये चूंकि गोपाल गोडसे ने लिखा तो चलो हम मान लेते हैं झूठ लिखा होगा, चलो छोड़ देते हैं इस पॉइंट का। मैं एक और पॉइंट बताता हूं आपको। गोडसे को जब मारा गया, गो, गो, माफ कीजिएगा, गोडसे को जब फांसी दी गई तो पहले तो ये जिंदा गोडसे से डर गए, है ना, कोर्ट मतलब आ, सरकार।
हाँ। हम्म।
अब जिंदा गोडसे से कैसे डरी, मैं थोड़ा सा और एक पॉइंट बताना भूल गया, थोड़ा सा अनुमति दे बता देता हूँ।
जी।
जिंदा गोडसे से कैसे सरकार डर गई थी, दो एग्जाम्पल देता हूँ। जब जिंदा गो, जब गोडसे बयान देता था कोर्ट में और अगले दिन जब वो आ, उसके बयान छपते थे तो लोगों में सहानुभूति पैदा हो जाती थी उसके लिए।
हाँ।
तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो भारत के पहले राष्ट्रपति बने, उन्होंने एक चिट्ठी लिखी सरदार पटेल को।
हम्म।
सरदार पटेल गृह मंत्री होने के साथ साथ आईएनबी मिनिस्टर भी थे।
हम्म।
तो उनको चिट्ठी लिखी कि जो कोर्ट के अंदर जो कार्रवाइयां हो रही हैं, इसको जब छापा जाता है तो इससे गोडसे के प्रति सहानुभूति पैदा हो रही है, तो इसको आप बंद करवाइए।
अच्छा।
तो डर रहे हो ना आप, सरकार में बैठे लोग डर रहे हैं।
बिल्कुल। हाँ।
फिर एक और घटनाक्रम होता है। गांधी के जो सबसे प्रिय बेटे थे रामदास गांधी, वो ये इच्छा जाहिर करते हैं कि मैं गोडसे से मिलूंगा।
हाँ। अच्छा।
तो गोडसे को एक पत्र लिखते हैं और ऐतिहासिक पत्र है, मतलब मतलब दोनों, मतलब मैं तो रामदास गांधी ने जो पत्र की भाषा लिखी है, जबरदस्त भाषा है वो। उसमें रामदास लिखते हैं कि प्रिय नाथूराम गोडसे, और लिखते हैं कि आपने मेरे पिता की हत्या करी है, उनके शरीर का नाश किया है, लेकिन उनकी आत्मा को आप नहीं मार पाए, उनके विचार को आप नहीं मार पाए।
<laughs> हम्म।
वो अपनी तरफ से गीता का उसमें श्लोकों के माध्यम से गांधी की विचारधारा का समर्थन करते हुए एक बेहद ही शानदार पत्र रामदास गांधी नाथूराम गोडसे को लिखते हैं। लेकिन बदले में नाथूराम गोडसे उतना ही शानदार पत्र रामदास गांधी को लिखता है। वो पत्र मैंने पढ़े, पुस्तक में उसके अंश भी लिए हैं।
अच्छा।
वो लिखता है पहला पत्र की पहली लाइन कि प्रिय रामदास, मुझे इस बात का दुख है कि मेरी वजह से आपके सर से आपके पिता का साया छिन गया।
हम्म।
मैं आपके परिवार से माफी मांगता हूं, उनसे या आपके परिवार से मेरी व्यक्तिगत दुश्मनी नहीं थी। मेरी मेरे मेरे एक विचार था, उस विचार के हिसाब से मुझे लगता था गांधी के विचार गलत है, मैंने उनकी हत्या करी और ये है, अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, जैसा आपने कहा कि जेल में आके, तो आप ही जेल में आ सकते हैं, मैं तो बाहर निकल नहीं सकता, तो आप आ जाइए। तो फिर राम रामदास गांधी एक और पत्र लिखते हैं कि मैं आचार्य विनोबा भावे के साथ आके आपसे मिलूंगा।
ठीक है।
बोला हाँ आप आइए, हो सकता है कि आप मुझे गलत साबित कर देंगे या हो सकता है मैं आपको गलत साबित कर दूं, गोडसे लिखता है। तो ये पत्र व्यवहार होने लगते हैं। फिर रामदास गांधी सी राजागोपालाचारी जो समय गवर्नर जनरल भारत के बन चुके थे, गांधी जी के समधी भी हुआ करते थे वो, उनको लिखते हैं कि मैं गोडसे से मिलने जाना चाहता हूँ।
अच्छा।
तो राजा गोपालाचारी, ये खबर नेहरू को मिलती है, पटेल को मिलती है, तीनों घबरा जाते हैं।
हम्म।
तो तीनों ये रामदास गांधी को उनका पत्र व्यवहार पूरा छापा है, आपस में पत्र लिखते हैं, अरे नहीं रामदास गांधी को मिलने से रोको, क्योंकि अगर रामदास गांधी, पटेल लिखते हैं, सरदार पटेल, कि अगर रामदास गांधी गोडसे से जेल में मिला और जो बातचीत होगी वो सामने आएगी तो कहीं गोडसे को अंतिम समय में शहीद होने का दर्जा ना मिल जाए, तो ये मुलाकात मत होने दो।
अच्छा।
तो ये लोग प्रेशर बनाते हैं रामदास गांधी पे, तो रामदास गांधी गोडसे से मिलने से मना कर देते, तो ये मुलाकात नहीं हो पाती।
अच्छा। अच्छा।
तो ये जिंदा गोडसे से डरे, बयान नहीं छपने दिए, रामदास गांधी को नहीं मिलने दिया।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अब गोडसे की लाश से कैसे डरे? जब गोडसे को फांसी दे देते हैं तो ये उल्लेख मिलता है कि गोडसे को फांसी देने के बाद ये उसके शव को, नारायण आप्टे और गोडसे के शव को उसके परिवार के हवाले नहीं करते, ये जेल के अंदर उसको चिता सजाते हैं।
नहीं करते।
और जेल का एक पंडित होता है जो जेल का स्टाफ होता है, ब्राह्मण होता है, तो वो इनके क्रिया कर, कर्मकांड का पूरा जिम्मा संभालता है, तो वहीं पे इनको जला दिया जाता है। अब जलाने के बाद जिस जगह पे जलाया गया उस जगह पे भविष्य में कोई स्मारक ना बन जाए, तो उस जगह पे हल चलाकर छोटे छोटे घास के बीज बो दिए, घास बो दी जाती है, जिससे कि ये निशानी मिट जाए। और ये बात मैंने नहीं, मैं नहीं कह रहा, ये रॉबर्ट पेन जिनके, जिनकी पुस्तक के आधार पे गांधी फिल्म जिसको कई ऑस्कर अवार्ड मिले हैं, ये उसके अंदर उल्लेख मिलता है।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
ये जेलर्स, आप जब जेल के रिकॉर्ड्स में जाते हैं, बहुत सारे लोगों से आप उसका वो पढ़ते हैं, कर, पता करते हैं, तो जबकि छोटा भाई गोपाल गोडसे उसी जेल में बंद था, उसको भी मुखाग्नि नहीं देने दी गई नाथुराम गोडसे को, जेल वालों ने जला दिया उसको, और चिता को उससे राख हटाकर, हटा के राख हटा के उस जगह पे घास बो दी कि ये निशान मिट जाए।
अच्छा।
तो आप उसकी लाश से डरे।
हम्म।
अब मैं आपसे एक बात और कहता हूं, जिंदा गोडसे से डरे, उसकी लाश से डरे, और उसके बाद उसकी अस्थियों से भी डरे।
जी। अच्छा।
जब उसकी अस्थियां जब इन्होंने राख हटा ली तो इनको लगा कि ये भी हमें नष्ट कर देना चाहिए, क्योंकि ये भी रह गई राख, हड्डियां, इसकी अस्थियां, तब भी कुछ उसका भी जुलूस उस देश में निकल सकता है।
हाँ। हाँ।
तो दो पीपों के अंदर नाथुराम गोडसे और एक पीपे में नारायण आप्टे की अस्थियों और राख को भरा गया, और दो पुलिस वाले अंबाला से निकले ट्रेन में, और एक शंभू बैरियर आता है, आप कभी अंबाला जाए तो जगह देखिएगा, शंभू बैरियर आता है जहां से एक बैरियर है, पुल है, और नीचे जो है वो घग्गर नदी बहती है।
हम्म। हम्म। घग्गर नदी, ठीक है।
उन दोनों उस गेट पर आए पुलिस वाले और वहां पर उन्होंने वो दोनों पीपे फेंक दिए। उथली नदी थी उस वक्त, पानी बहुत ज्यादा नहीं था, वो पीपे नदी में फेंक दिए। तो नदी की तलहटी जो किनारा होता है वहां पर वो दो पीपे गिर गए।
ठीक है।
डरे राख से कि राख भी, अस्थियां भी परिवार को ना मिल पाए।
हाँ।
उन दो पुलिस वालों ने ये बात अंबाला के बाजार में लोगों को बता दी कि वो उनको फांसी दी गई थी, ऐसा ऐसा हुआ और हमने वो पीपे फेंक दिए उनकी अस्थियां।
ठीक है।
तो हिंदू महासभा के कार्यकर्ता को मालूम पड़ गया, तो वो अपने कुछ लोगों को लेकर पहुंचा और उसने वो अस्थियां अपने पास रख ली और काफी समय तक वो अस्थियां अपने पास रखे रहे। और जब गोपाल गोडसे पैंसठ चौसठ पैंसठ में जब छूट के आए जेल से बाहर, तो उनको वो दे दी गई अस्थियां, और अस्थियां वो आज भी गोडसे परिवार के पास रखी हुई हैं, जिसमें गोडसे की अंतिम बिल ये थी, अंतिम वसीयत ये थी उसकी कि मेरे मरने जो मेरी अस्थियां हों उनको सिंधु नदी में बहा देना, क्योंकि सिंधु पाकिस्तान में चले गई है और जब भारत पाकिस्तान अखंड भारत बन जाए तो बहा देना।
सिंधु में। जी।
और दूसरा एक वजह और थी, जब गोपाल गोडसे ये बात पूछता है नारायण आप्टे और नाथुराम गोडसे कि आप सिंधु नदी में ही क्यों बहाना चाहते हैं अपनी अस्थियां, तो ये दोनों कहते हैं गोपाल गोडसे को जेल में अपने मरने से पहले कि हमें इस बात का दुख है कि जब गांधी की अस्थियां भारत की हर पवित्र नदी में बहाई गई और भारत सरकार ने जब ये रिक्वेस्ट की पाकिस्तान से कि ये अस्थियां गांधी जी की सिंधु नदी में भी बहा दी जाएं, वो चाहते हैं, हम चाहते हैं कि बापू की अस्थियां सिंधु नदी में, तो पाकिस्तान सरकार ने मना कर दिया।
मना कर दिया।
तो इसलिए हम चाहते हैं कि हमारी अस्थियां सिंधु नदी में बहाई जाए तब जब सिंधु नदी भारत के झंडे के तले बह रही हो। तो ये उसकी पूरी कहानी है। तो मैं जो आपसे कह रहा था उसी को रिपीट कर रहा हूं कि जिंदा गोडसे से डरे, उसकी लाश से डरे या और उसके बाद उसकी अस्थियों से डरे।
हम्म।
तो ये कहना कि 2014 में गोडसे का महिमा मंडन है, तो भाई क्यों नेहरू सरकार ये कर रही थी?
जी।
क्योंकि उसे डर था कि गोडसे का महिमा मंडन हो रहा है, एक तबका है जो गोडसे की पूजा कर रहा है, जो गोडसे को अपना नायक मान रहा है, तो वो समझ ना हो तो उसके बयान पे भी 25 साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया।
हम्म।
एक किस्सा और है, जब आपने देखा हो यूट्यूब में जाएंगे तो गांधी हत्याकांड की जो कोर्ट की कार्रवाई है उसका एक वीडियो मौजूद है, जिसमें जस्टिस आत्माचरण भी नजर आ रहे हैं, एक वकील नजर आ रहे हैं, लाल किले कोर्ट का है जो पहले सुनवाई हुई थी, बाद में शिमला हाई कोर्ट में हुई।
अच्छा।
तो पुराने लोगों से आप बात करिए तो बताएंगे, पहले फिल्म जब टॉकीज हॉल में एक न्यूज रील दिखाई जाती थी जो भारत सरकार बनाती थी, तो उसमें महीने भर की या पंद्रह दिन की एक खबरें होती थी।
हाँ हाँ।
तो उसमें जब एक खबर दिखाई जाती थी तो ऐसी रिपोर्ट्स है कि लोग गोडसे के पक्ष में गोडसे जिंदाबाद के हॉल में नारे लगाने लगते थे।
अच्छा।
तो सरकार इतना डर गई कि उसने फिल्म दिखानी बंद कर दी, वो वो हिस्सा काट दिया।
हाँ। अच्छा।
तो भाई ये 1948 में उन्नीस सौ उनचास में हो रहा था,
हम्म।
तब आरएसएस से प्रतिबंध लगा हुआ था, बजरंग दल नहीं था, विश्व हिंदू परिषद नहीं थी, भारतीय जनसंघ नहीं थी, भारतीय जनता पार्टी नहीं थी, मोदी जी नहीं थे, अमित शाह नहीं थे, योगी आदित्यनाथ नहीं थे।
हम्म।
भैया किसको कहां फंसा रहे हो आप? मतलब गोडसे के नाम पे आपको वर्तमान नेतृत्व को बदनाम करना है तो आप कुछ भी बोल लो यार। वो तो 2014 के बाद अरे गोडसे का महिमा मन उसके जीते जी शुरू हो गया था। वो लोग वो लोग सही कर रहे थे, गलत कर रहे थे, ये दूसरा बहस का विषय, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। But as as a researcher, as a journalist, मेरा काम सच बताना है कि भाई ये 2014 के बाद नहीं हुआ, ये 1948 में शुरू हो गया था।
hmm. जी। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, तीसरी बात यह है कि गांधी जी की हत्या 30 जनवरी को हुई 1948।
हम्म
उसके पहले एक और प्रयास हुआ था 20 जनवरी को, उसमें क्या हुआ था और उसका उसका जो जो आपने कहा आपका एक चैप्टर है 75 चूके, तो उसके बारे में जरा बताइए प्लीज।
बिल्कुल, हाँ। देखिए, मतलब मैंने तो पचहत्तर चूक लिखी है गांधी को, लेकिन अगर मैं अभिजीत जी को ईमानदारी से कहूँ आपको कि अगर मैं इसको और लिखता ना तो इसको 750 छू के भी कर सकता था।
हाँ।
और ये जो मैंने साढ़े पाँच सौ पेज की किताब लिखी है, ये पाँच हज़ार पेज की भी हो जाती है।
हम्म।
इतनी गलतियां हैं, कहने का मतलब। अभी मैं आपको बताना शुरू करूं तो ये अभी दोपहर हो रही है, ये अगले दिन सुबह तक बताता रहूंगा, गलतियां खत्म नहीं होंगी।
अच्छा।
गांधी को एक तरह से, अगर मैं आ, कोई गांधीवादी मेरे शब्दों से आहत हो तो मैं पहले ही माफी मांगना चाहता हूं, एक तरह से गांधी को इन्होंने तश्तरी पे रख के उस समय की सरकार ने ऐसे उनके हत्यारों के सामने परोस दिया। मतलब गांधी की गांधी को आसानी से बचाया जा सकता था, वो क्यों नहीं बचाया गया?
हम्म।
वो गलती थी या साजिश थी, इस पर कभी इस देश में बात नहीं होती। आपने बीस जनवरी के हमले का जिक्र किया क्योंकि ये उसी से जुड़ा हुआ है। जब गोडसे सेकंड वीक में गांधी को मारने का फैसला लेता तो अपने ग्रुप लेकर ये लोग बीस जनवरी को, अठारह उन्नीस जनवरी तक दिल्ली पहुंच जाते हैं।
ठीक है।
मरीना होटल कनॉट प्लेस में होटल है, उसमें गोडसे आपटे रुकते हैं, बाकी लोग हिंदू महासभा के भवन में, बिरला भवन के आसपास इधर रुकते हैं।
हम्म।
और इनका प्लान था कि बीस जनवरी को जब प्रार्थना सभा हो रही होगी तो इनके साथियों के नाम बता देता हूँ, नाथुराम गोडसे, नारायण आपटे, दिगंबर बड़गे, उसका नौकर शंकर किस्तैया, नाथुराम गोडसे का छोटा भाई गोपाल गोडसे, विष्णु करकरे और मदन लाल पाहवा। मदन लाल पाहवा एक रिफ्यूजी था बीस साल का, जो पाकिस्तान से अपने सब कुछ गवा के आया था, उसके परिवार के कई लोगों को मार दिया गया था वहां पर, वो गुस्से में था।
ठीक है। हम्म।
तो प्लान ये होता है बीस जनवरी को इनका कि पहले मदन लाल पाहवा बम फोड़ेगा, बम फोड़ के भगदड़ मचेगी।
ठीक है।
जब भगदड़ मचेगी तो दो लोग गांधी के सामने खड़े रहेंगे जो ग्रेनेड फेंकेंगे गांधी पे।
हम्म।
पीछे सर्वेंट क्वार्टर के पीछे जालियां थी, उन जालियों में दो लोग होंगे जो गांधी पर पीछे से हमला करेंगे।
ठीक है।
तो प्लान ये था इनका कि हम ना सिर्फ गांधी को मारेंगे उस दिन, बल्कि सुहरावर्दी को भी मार देंगे।
सुहरावर्दी।
हाँ, बूचर ऑफ बंगाल, क्योंकि वो गांधी के साथ प्रार्थना सभा में आया करता था।
हम्म। जी। अच्छा।
इनका प्लान ये था।
हाँ।
ये पहुंच भी गए, मदन लाल पाहवा ने बम भी लगा दिया, बम फट भी गया, लेकिन आवाज उतनी हुई नहीं, तो भगदड़ हल्की सी मची।
ठीक है। हम्म।
तो गांधी ने कहा बैठो बैठो, इतने से डर जाएंगे तो क्या हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ, ये सेना के लोग कुछ प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो ये बात यूट्यूब में गांधी का ये भाषण गांधी जी की आवाज में पड़ा हुआ है, आप सुन लेना।
अच्छा।
वो हल्के से एक धमाके की आवाज आती है, फिर गांधी जी की ओरिजिनल वॉइस है, क्योंकि ऑल इंडिया रेडियो उनके हर भाषण को उनके रिकॉर्ड करता था, उनकी प्रार्थना सभा को, और वो ऑल इंडिया रेडियो से प्रकाशित होती, प्रसारित होती थी।
अच्छा। अच्छा।
तो ये यूट्यूब में पड़ा हुआ है। तो धमाका हुआ और हल्की सी भगदड़ भी मची, लेकिन वो गांधी जी ने रोक दी, तो ये पैनिक कर गए। और इनमें कोऑर्डिनेशन की भी कमी थी, अनाड़ी थे लोग, मतलब इनमें कोई भी हार्डकोर क्रिमिनल नहीं था, एक दिगंबर बड़गे को छोड़ के।
अच्छा।
तो इनके प्लान बनाते रहते थे। वो जिन्ना को मारने के मैंने बताया दो बार प्लान फेल हो गया था, ना ट्रेन उड़ा पाए, ना हैदराबाद में हमला कर पाए, तो अनाड़ी लोग थे कुल मिला के।
अच्छा अच्छा।
तो ये पैनिक कर गए।
हम्म।
तो इनके बीच में कोऑर्डिनेशन भी था, और दिगंबर बड़गे था, वो इनसे नाराज हो गया।
हम्म।
उसको लगा यार ये दोनों गोडसे और आपटे कुछ नहीं कर रहे हैं, हम लोग गोली चलाएंगे हम फंस जाएंगे, तो उसने गोली चलाई नहीं।
तो इनके बीच में फूट पड़ गई उस वक्त। तो घबराहट में आपस में जब देखा कि पाहवा ने बम फोड़ा, बड़गे ने गोली नहीं चलाई, तो ये पैनिक कर गए और ये भाग गए वहां से। लेकिन मदन लाल पाहवा स्पॉट पे पकड़ा गया, वो भाग नहीं पाया।
अच्छा। पकड़ा गया। अच्छा।
तो वो उसकी भी कहानी, वो क्यों नहीं भाग पाया, वो मतलब बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए पुलिस ने पकड़ा। तो गांधी ने कहा वो युवक पकड़ा गया और पुलिस से मेरा निवेदन है उसको मारे ना, हिंसा ना करे उसके साथ।
हम्म।
लेकिन भारत की पुलिस का आज भी और तब भी गांधी की अहिंसा में कभी विश्वास नहीं रहा। पुलिस तो मारती है भाई साहब, अच्छे से मारती है। तो पुलिस ने उसके साथ वही किया। उसने पूरा बाद में जब वो जब जेल से छूट कर आया 1965 में, तो पूरा बताया उसने कि वो बहुत मारा था उसको।
हम्म।
पुलिस ने जब मदन लाल पाहवा को मारा तो उसने देर रात तक, मतलब 20 जनवरी 1948 को, यानी गांधी की हत्या के 10 दिन पहले, उसने सारे राज उगल दिया। उसने बता दिया कि जो मास्टरमाइंड है वो पुणे का ब्राह्मण है, ठीक है, उसकी आंखें हल्की सी कंजी हैं, ये उसकी हाइट है, रंग गोरा है, बाल घुंघराले हैं, गोडसे का हुलिया जो था, और अग्रणी अखबार का वो संपादक है।
हम्म। हाँ। अच्छा।
और दोनों नाम लिया, अग्रणी और हिंदू राष्ट्र, जो दोनों अखबार के नाम रह चुके थे गोडसे के।
अच्छा अच्छा।
उसने दूसरा क्लू दिया कि ये जो व्यक्ति है इसके साथ नंबर 2, वो है नारायण आप्टे।
हम्म।
वो नहीं, उसने नाम नहीं बताया, लेकिन उसने नारायण आप्टे का जो हुलिया दिया, हुलिया दे दिया, और वो इस अखबार का मैनेजर है, ठीक है।
ठीक है।
उसने बाकी सबके परिचय दे दिए। उसने सबसे बढ़िया परिचय दिया विष्णु करकरे का नाम के साथ।
हम्म।
विष्णु करकरे अहमदनगर के पार्षद थे, काउंसलर, बड़े नेता और खूब पैसे वाले, उनकी दो होटल थी वहां पर।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
उसने विष्णु करकरे का नाम दे दिया कि वो भी था इसमें, ठीक है।
हम्म। हम्म।
पुणे की पुलिस को, अहमदनगर की पुलिस को, सबको इंफॉर्मेशन पहुंच जानी चाहिए थी।
हम्म।
उसी रात 2-3 दिन के अंदर अरेस्ट हो जाते, कुछ नहीं हुआ। पाहवा ने यह भी बता दिया कि मरीना होटल के अंदर ही रुके थे। तो पाहवा को लेके गए मरीना होटल, छापा मारा, तो वहां पे कालीचरण करके एक वेटर हुआ करता था, तो उसने कपड़े दे दिए गोडसे के, बोले ये सुबह कपड़े ड्राई क्लीन के लिए देकर गए थे, लेकिन ये भाग गए थोड़ी देर पहले दोनों, और ये कपड़े छोड़ गए अपने।
अच्छा।
तो उस समय सारे लोग व्हाइट कलर के खादी के कुर्ते, शर्ट वगैरह पहना करते थे, तो कपड़े आपस में मिक्स ना हो जाए तो लोग ब्लैक इंक से इनिशियल्स लिख देते थे अपने।
ठीक है।
तो उसके कपड़े में लिखा था N dot V dot G dot, Nathuram Vinayak Godse.
ठीक है।
तो पुलिस को क्या करना था? पुलिस को पता करना था कि अग्रणी अखबार का संपादक कौन है, नाम मालूम पड़ जाता।
जी।
कपड़े किसके हैं? NVG Nathuram Vinayak Godse, Shut open and shut case.
ji. Open shirt.
तो पुलिस ने कुछ किया ही नहीं। दिल्ली में सूचना प्रसारण मंत्रालय में आज भी, मैं खुद पत्रकार हूं, मैं जानता हूं इस बात को, भारत में छपने वाले सारे अखबारों के नाम, उनके मालिक, उनके संपादक और उनके मैनेजर, ये नाम पूरे सूचना प्रसारण मंत्रालय के अंदर लिखे होते हैं, पते लिखे होते हैं, फोन नंबर लिखे होते हैं।
हम्म। ठीक है।
ये उस वक्त भी होता था।
ठीक है।
कितनी देर का काम था, ठीक है।
हम्म, पांच मिनट।
दिल्ली पुलिस के कमिश्नर खुद उस समय आईबी के चीफ भी थे, आईबी के पास भी सारे नाम होते हैं, नहीं किया गया।
उसके बाद गलतियां पे गलतियों पे गलतियों पे गलतियां, मतलब इतनी गलतियां हैं कि मतलब मैं बता नहीं सकता, उसके लिए पुस्तक पढ़नी पड़ेगी। मैं दर्शकों से यही निवेदन करता हूं, मतलब जैसे बच्चे चोर चोर और सिपाही खेलते हैं, हमने भी, आपने भी खेला होगा बचपन में, तो हम भी जब चोर सिपाही का खेल खेलते थे तो हम वो गलतियां नहीं करते थे जो उस समय दिल्ली में और मुंबई में और पुणे और अहमदनगर में बैठे पुलिस के बड़े बड़े अधिकारी वो गलतियां कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
मैं एग्जाम्पल देता हूं कि मदनलाल पाहवा एक डॉक्टर जैन की पुस्तकें बेचा करता था बॉम्बे में। तो डॉक्टर जैन बाद में उनको पद्मश्री भी दिया भारत सरकार ने, बहुत बड़े एक प्रोफेसर थे, रुई, रुइया कॉलेज में पढ़ाते थे मुंबई के।
अच्छा। अच्छा, ठीक है।
तो उनको वो अपने पिता की तरह मानता था मदनलाल पाहवा, जिसने बम फोड़ा था।
ठीक है।
तो वो 11 जनवरी के आसपास वो डॉक्टर जैन के पास गया कि मैं दिल्ली जा रहा हूँ।
हम्म।
तो डॉक्टर जैन ने पूछा कि भाई क्यों दिल्ली जा रहे हो तुम? बोला हमारा एक पूरा ग्रुप है और हमने एक बड़े नेता को दिल्ली में मारने का फैसला किया, तो हम मारने जा रहे हैं। डॉक्टर जैन को थोड़ा वो लगा, बोला किसको मारना चाहते हो तुम? तो उसने थोड़ा नानुकुर किया, फिर बता दिया हम गांधी को मारना चाहते हैं। बोला कौन कौन तुम्हारे साथ है? तो उसने डॉक्टर जैन को जो सब पुलिस को बताया था वो सब उसने डॉक्टर जैन को बता दिया। डॉक्टर जैन से गलती हो गई। डॉक्टर जैन ने सोचा यार शरणार्थी है, लुटा पिटा आया है, परिवार गवाया है, ऐसी गुस्से में बोल रहा होगा।
हम्म।
तो डॉक्टर जैन अपनी बात उस बात को दबा के बैठ गया। उन्होंने उसकी ब्रेन वॉश करने की कोशिश की पाहवा को, बोले तुम युवा हो, बातों में मत आओ, गांधी को मत मारो, गांधी अच्छे व्यक्ति हैं, गलत बात कर रहे हो। अच्छा, ये अपना काम सोचा, मेरा काम कंप्लीट हो गया। 21 अक्टूबर का जब टाइम्स ऑफ इंडिया में उन्होंने नाम पढ़ा मदनलाल पाहवा का, तो डॉक्टर जैन के तोते उड़ गए।
हम्म। हम्म, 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 बिल्कुल।
उनने कहा यार तो गड़बड़ हो गई, तो सब बता दिया था मुझे, अब मेरा भी नाम दे दिया तो मैं ही फंसूंगा।
हम्म। हम्म।
तो डॉक्टर जैन ने कुछ नहीं किया, वो सीधे उस समय जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री थे खेर साहब, उनके पास पहुंच गए।
ठीक है।
तो खैर ने कहा ये तो बड़ी गंभीर बात है, आप मोरारजी देसाई से बात करो। तो मोरारजी देसाई उस समय बॉम्बे के गृह मंत्री होते थे, बॉम्बे में उस समय गुजरात भी आता था और महाराष्ट्र जो आता था उसको बॉम्बे प्रेसिडेंसी कहते थे।
जी, जी। हाँ।
तो मोरारजी देसाई बाद में जो भारत के प्रधानमंत्री बने, तो मतलब डॉक्टर जैन ने सब कुछ बता दिया उनको कि ये व्यक्ति है मदन लाल पाहवा, इसके साथ ये, ये लोग हैं।
जी।
तो मतलब देश के एक बहुत बड़े प्रांत जहां पे गांधी हत्याकांड की साजिश रची गई, उसके गृह मंत्री को मालूम पड़ गया।
हाँ।
मोरारजी देसाई ने कहा कि ये मैं अभी कल अहमदाबाद जा रहा हूं, आज रात अहमदाबाद के लिए निकल रहा हूं, कल मेरी सरदार पटेल से मुलाकात होगी तो ये सारी जानकारी मैं उनको दे दूंगा।
ठीक है।
बाद में मोरारजी देसाई अपनी गवाही में कहते हैं कपूरी आयोग में कि हाँ मैंने सरदार पटेल को बता दिया था। लेकिन सरदार पटेल के जो, चूंकि सरदार पटेल तब जीवित नहीं थे, लेकिन उनकी बेटी मणिबेन पटेल और उनके जो सेक्रेटरी थे वी शंकर, वो इस जानकारी कहते कि नहीं शायद नहीं बताया था। मतलब बड़ा ये <laughs> मालूम था कि ये नहीं मालूम था। तो डॉक्टर जैन वाली बात नहीं करी। फिर क्या हुआ, जिम्मी नागरवाला, जेडी नागरवाला जो उस समय मुंबई पुलिस सीआईडी में हुआ करते थे, उनको पूरी जांच दे दी जाती है।
हम्म।
तो जब दिल्ली पुलिस पाहवा का बयान लेकर आती है, बोलती है कि आप इनको पकड़िए, तो जिम्मी नागरवाला बोलता है कि तुम लोग वर्दी में कैसे आ गए दिल्ली पुलिस के लोग यहाँ पे? बोला वर्दी में मत घुमा करो यहाँ पे, और जाओ। बोला हमको सब मालूम है कि इसको कहाँ पकड़ना है। बोला सारी इन्फो-, क्योंकि डॉक्टर जैन और मोरारजी देसाई से होते हुए सारी इन्फॉर्मेशन जिम्मी नागरवाला को भी पहले मिल चुकी थी।
अच्छा।
फिर दिल्ली पुलिस के लोग भी आ गए वो जांच लेकर कि भाई आपके यहाँ हो रहा है मुंबई और महारा-, पुणे और अहमदनगर में। बोला तुम लोग जाओ यहाँ से। वो इंस्पेक्टर जसवंत सिंह और बालकिशन वगैरह नाम थे उनके, पुस्तक में लिखा हुआ है।
अच्छा।
बोला वर्दी में मत घूमो इससे, बोला हमारा नाम खराब होता है कि दिल्ली पुलिस क्या कर रही है मुंबई में। बोले जाओ, उनको एंटरटेन नहीं किया। फिर जब दिल्ली पुलिस के अधिकारियों ने बोला कि बड़ा प्लॉट हो सकता है, जरा पकड़ो कौन लोग हैं, तो बोला मैं जांच कर रहा हूँ, सब मेरी नजर में है, अभी मैं एक को पकड़ दूंगा तो सारे लोग अलर्ट हो जाएंगे, तो सब मैं देख रहा हूँ।
हाँ।
तो जिम्मी नागरवाला, जेडी नागरवाला उस समय के आईपी थे, मतलब इंडियन पुलिस कहते थे उसको, मतलब आईपीएस समझ लो आज आपका।
हाँ, हाँ। हम्म।
तो वो कुछ नहीं करते। तो जब कुछ नहीं करते तो जस्टिस राणा होते हैं, वो पूना, पुणे सीआईडी आईजी होते हैं, तो वो दिल्ली में होते हैं राणा साहब।
हम्म।
तो राणा साहब को दिल्ली पुलिस कमिश्नर जो वो थे वो कहते हैं कि भैया ये फाइल लो, इसका हमने ट्रांसलेशन कर दिया है, इसने उर्दू में बयान दिया है, हमने उसको इंग्लिश में कर दिया, तुम जाओ उसको नागरवाला को बयान देकर जाओ, वो फ्लाइट से जाओ तुम।
हम्म। हम्म।
तो राणा साहब सोचते हैं कि यार ये अच्छा मौका हाथ में आया है, मैं फ्लाइट से जाऊंगा तो डायरेक्ट बॉम्बे चले जाऊंगा, तो क्यों ना मैं इलाहाबाद होते हुए ट्रेन से जाऊं। <laughs> तो इलाहाबाद में कुछ माघ पूर्णिमा का कोई एक वो लगने वाला था, गंगा स्नान संगम पे स्नान करने का बड़ा पुण्य माना जाता। तो राणा साहब बड़े पुण्यात्मा थे, उनको धर्म कर्म पे बड़ा विश्वास था। तो बोले मेरे को फ्लाइट में डर लगता है तो मैं ट्रेन से जाऊंगा। तो डायरेक्ट ट्रेन नहीं पकड़ी उन्होंने मुंबई जाने की, उन्होंने कौन सी ट्रेन पकड़ी? इलाहाबाद से होते हुए मुंबई की। बोले सरकारी टूर पे आया हूँ तो तर्पण भी कर दूंगा पुरखों का, कुछ पुण्य कमा लूंगा, गंगा स्नान कर दूंगा।
अच्छा।
तो गांधी हत्याकांड की फाइल लेकर वो पहले इलाहाबाद गए, वहां उन्होंने संगम में डुबकी लगाई, पूजा पाठ किया, फिर वो मुंबई पहुंचे, तब तक हो चुकी पच्चीस छब्बीस जनवरी।
ठीक है।
उन्होंने फाइल दी नागरवाला को, तो नागरवाला ने छोड़ो यार, विस्की विस्की पीते हैं पहले साथ में, फिर देखते हैं। नागरवाला ने बोला फाइल छोड़ो, ये बिल्कुल सब ऑन रिकॉर्ड दोनों की गवाही में है ये।
अच्छा।
बोला संजीवनी जी को फोन लगाते हैं। संजीव जी जी कौन? जो दिल्ली पुलिस कमिश्नर थे, आईबी चीफ थे।
ठीक है।
तो जिम्मी नागरवाला, जेडी नागरवाला संजीव जी को फोन लगाता है, संजीवी को, दिल्ली पुलिस कमिश्नर को। बोला सर ये राणा साहब आ गए हैं मेरे पास फाइल लेकर, ये मैंने देख ली है। बोला ये कोई गांधी को मारने का प्लॉट नहीं है, ये गांधी को किडनैप करने का प्लॉट है।
अच्छा।
बोला अच्छा कैसे किडनैप करने का प्लॉट है? बोला ये एक आदमी के दस लोगों का ग्रुप है, इनके साथ दस दस लोग जुड़े हैं, उनके साथ फिर दस दस लोग जुड़े, उनके साथ भी दस दस लोग जुड़े हुए हैं, और ये हजारों के लोगों की संख्या है, और ये गांधी का अपहरण करके सरकार से अपनी कुछ मांगे मनवाना चाहते हैं। बोला अच्छा। बोला कौन कौन इस अपहरण के कांड में शामिल है? तो जिम्मी नागरवाला बोलते हैं, जेडी नागरवाला, कि इसमें मास्टर तारा सिंह जो अकाली दल के बहुत बड़े नेता थे, जो इनको सिखों, सिख समाज में बड़ा, सिखों के बहुत बड़े नेता थे मास्टर तारा सिंह, उनका नाम लेता है। फिर ये दूसरा नाम लेता है कि इसके अंदर कर्नल मोहन सिंह। कर्नल मोहन सिंह कौन? जिन्होंने आजाद हिंद फौज के पहले मुखिया थे वो, जो बाद में राज्यसभा सदस्य बने।
अच्छा।
बोला कर्नल मोहन सिंह, और बोले ये लोग मिलके जो है वो पीडी टंडन को भी अपने साथ शामिल करना चाहते हैं। पीडी टंडन कौन? पुरुषोत्तम दास टंडन, भारत रत्न पुरुषोत्तम दास टंडन, जो समय यूपी विधानसभा के अध्यक्ष हुआ करते थे।
अच्छा।
तो इस तरह की कहानी जेडी नागरवाला संजीवी को सुनाते हैं। बोले काम करो, अच्छा अपनी रिपोर्ट बनाकर भेजो। रिपोर्ट बनाकर भेजते हैं वो जिमी नागरवाला, जेडी नागरवाला।
ठीक है। हम्म।
लेकिन वो रिपोर्ट मिलती है इकतीस जनवरी 1948 को दोपहर 12 बजे। तब तक गांधी जी की शव यात्रा जो थी वो दिल्ली की सड़कों पर निकल रही थी।
अच्छा।
तो ये पुलिस थी, ये लोग थे जिन्होंने गोडसे को नहीं पकड़ा, ये लोग थे, कोई गांधी की सिक्योरिटी नहीं दी।
हम्म हम्म हम्म।
अरे भाई, जब पूछा गया गांधी को सिक्योरिटी क्यों नहीं देते, तो कहते हैं वो तो बापू सिक्योरिटी के लिए मना करते थे। अरे भाई, गांधी तो पचास चीजों के लिए मना करते थे। <laughs> वो तो कहते थे इंडस्ट्री नहीं होना चाहिए, आर्मी नहीं होना चाहिए, पुलिस नहीं होना चाहिए। वो तो कहते थे बड़े बंगलों में मत रहो तुम मंत्री बनने के बाद, सरकारी गाड़ियां छोड़ दो, नौकर चाकर छोड़ दो, ये बड़ी बड़ी पार्टियां जो तुम शाम को देते हो अंग्रेजों की तरह, वो पार्टियां देना बंद कर दो, कांग्रेस भंग कर दो, गांव में जाओ, गरीब की सेवा करो।
कांग्रेस बंद कर दो। हाँ।
तुमने कोई बात नहीं मानी गांधी की, गांधी की एक बात नहीं मानी तुमने, गांधी की कोई बात नहीं मानी। सौ में से सिर्फ एक बात मानी, मुझे सुरक्षा मत दो।
सिक्योर।
<laughs> तुमसे अच्छा तो सुहरावर्दी था भाई, जिसको हम बूचर ऑफ बंगाल कहते हैं। जब गांधी नोआखली में गए अभिजीत जी, तो उनकी जान को खतरा था नोआखली में, क्योंकि मुस्लिम बहुल इलाका था।
हाँ।
तो, तो उस समय मुस्लिम लीग की सरकार थी बंगाल में, और सुहरावर्दी जो कसाई, बंगाल का कसाई है, जिसने डायरेक्ट एक्शन डे करवाया था, उसने गांधी को सुरक्षा दी। तो वहां के लोगों ने कहा कि ये प्यारेलाल जी नैयर जो गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी थे, उनकी पूरी पुस्तक के अंदर जिक्र मिलता है, और खुद गांधी वांग्मय में इसका जिक्र मिलता है, इसको कोई नकार नहीं सकता। तो गांधी से लोग बोलते थे कि आप तो अहिंसा के पुजारी हैं, आप ये सेना और पुलिस वाले साथ लेकर क्यों चल रहे हैं नोआखली में?
हाँ।
तो गांधी जी कहते थे कि मैंने मना किया है मुस्लिम लीग सरकार को, सुहरावर्दी की सरकार को, कि मुझे सुरक्षा ना दे, लेकिन भाई सरकार ने फैसला किया है कि मेरे को सुरक्षा दे, तो मैं क्या कर सकता हूं?
हाँ।
मतलब गांधी मना करते थे, लेकिन अगर आप जबरदस्ती उनको सुरक्षा दोगे तो वो उसको भगाई, भगाएंगे नहीं, वो अपना काम करते रहेंगे, पुलिस वाले अपना काम करते रहेंगे, जो नोआखली में होता रहा।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो भाई ये काम तुम दिल्ली में भी तो कर सकते थे। तो वो लोग जो गांधी को अपना दुश्मन मानते थे, मुस्लिम लीग वाले, वो अपने दुश्मन को सुरक्षा दे सकते हैं, और तुम जीवन भर गांधी के नाम पर अपनी राजनीति की रोटियां सेकते रहे, गांधी गांधी चिल्लाकर तुम देश में प्रधानमंत्री और मंत्री और तमाम तरह के तुमने पद हथिया लिए और सालों तक तुम सत्ता पर काबिज रहे। उस गांधी की तुमने जान बचाने की कोशिश नहीं की और गांधी के दुश्मन उनकी जान बचाने की कोशिश कर आ, में कामयाब रहे थे, और तुम कहते हो तुम गांधीवादी हो।
हाँ।
और इसकी बात कोई क्यों नहीं करता? क्योंकि जैसे ही आप इसकी बात करोगे कि ये गांधी को बचाने में कामयाब, गांधी को बचाया जा सकता था, चूकें हुई, तो लोग बोले इसके लिए जिम्मेदार कौन? तो इसके लिए दो नाम सामने आएंगे, प्रधानमंत्री नेहरू थे, वो भी जिम्मेदार बनेंगे, और सरदार पटेल भी जिम्मेदार बनेंगे क्योंकि वो गृह मंत्री थे।
जी।
तो आपका जो एजेंडा है कि गांधी की हत्या के नाम पे हिंदुत्व को बदनाम करने का, तो जो कहते हैं ना बंदूक की नोक इस तरह मुड़ जाएगी, तुमने क्यों नहीं बचाया?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और ये बात मैं तो नहीं कह रहा, तुषार गांधी का मैंने, हम लोगों ने एक इंटरव्यू लिया था दो हज़ार आठ नौ में, उस समय NDTV में काम करता था, हमने इसी विषय पर शो बनाया था, मैंने शो बनाया था।
अच्छा।
तो उसमें तुषार गांधी ने बात कही थी कि नेहरू और पटेल के लिए बहुत अच्छा था कि वो रोज महात्मा गांधी की झड़कियां सुने बिरला भवन जाकर, इससे कहीं बेहतर था कि वो साल में दो दिन, दो अक्टूबर और तीस जनवरी को राजघाट जाएं, फूल चढ़ाएं और और यही बात उन्होंने पुस्तक में लिखी।
अच्छा, लिखिए
कि लेट्स किल गांधी जी लिखा है कि भाई गोडसे ने जो मारा गांधी को, तो उसने अपने गांधी को मारने के साथ साथ अपने लक्ष्य में वो कामयाब तो हो ही गया, साथ में उन्होंने उन लोगों का, उसने उन लोगों का ही भला कर दिया जो गांधी से परेशान हो चुके थे, जो जिन्हें गांधी अपनी राय देते थे, गांधी अपनी नीतियां जिनसे मनवाना चाहते थे।
हम्म।
तो भाई इस पे कोई चर्चा क्यों नहीं करता है? मतलब बच्चों जैसी गलतियां की है, बच्चों जैसी गलतियां, मतलब सब कुछ मालूम होने के बाद एक इलाके का पार्षद है, तुम उसको नहीं पकड़ पा रहे हो, तुम सादी वर्दी में पुलिस वाले तैनात कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
तुम कांग्रेस सेवा दल था, एक बड़ा संगठन था, एक इकाई होती कांग्रेस सेवा दल कांग्रेस की, उसके कुछ मजबूत काठी के लोग गांधी की सुरक्षा के आसपास खड़े कर देते।
हम्म।
तो मतलब किसी भी तरीके से गांधी को बचाया जा सकता था।
जी।
तुमने उस व्यक्ति को मरने के लिए छोड़ दिया, एक शेर के सामने बकरी को छोड़ देते, ऐसे छोड़ दिया, और फिर गांधी गांधी चिल्लाते हो, फिर दूसरी विचारधारा को बदनाम करते हो।
हम्म।
भाई तुम गांधी को बचाने में नाकाम रहे, इसकी जिम्मेदारी क्यों नहीं लेते हो?
बिल्कुल।
अगर भारत में आईआईटी और आईआईएम और भाखड़ा नंगल डैम और जाने क्या क्या एम्स और जाने इसरो तक का तुम श्रेय नेहरू को देते हो, तो गांधी हत्याकांड का ठीकरा भी नेहरू के सर फोड़ो।
बिल्कुल।
अगर कोई कहता है कि सरदार पटेल ने इतनी पांच सौ से ज्यादा रियासतों का एकीकरण किया, तो गृह मंत्री होने के नाते उनकी भी जिम्मेदारी बनती है। और हुआ ये, जब गांधी की हत्या हो गई तो जयप्रकाश नारायण ने और राम मनोहर लोहिया ने सरदार पटेल के खिलाफ मुहिम छेड़ी और दिल्ली में धरना प्रदर्शन किए।
अच्छा।
एक धरना प्रदर्शन जुलूस तो इतना खतरनाक था कि पार्लियामेंट के अंदर तक घुस गए थे लोग।
अच्छा।
उस समय तक पार्लियामेंट तक आप धरना प्रदर्शन कर सकते थे, जंतर मंतर तब तक नहीं बना था ये।
हम्म।
तो सरदार पटेल इस्तीफा दो, सरदार पटेल इस्तीफा दो के नारे लगाते हुए, तो भाई सरदार पटेल के गृह मंत्रालय में नेहरू भी तो इंटरफेयर करते थे।
हम्म।
इसी बात से तो सरदार पटेल ने एक बार इस्तीफा दे दिया था कि यार ये नेहरू मेरे काम में दखल देते हैं, तो नेहरू भी तो जिम्मेदार थे फिर गांधी को ना बचाने में, उनके खिलाफ क्यों नहीं नारे लगाए जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया ने?
हम्म। हम्म।
जाहिर तौर पर ये बाद में खुलकर सामने आया, ये मेरी पुस्तक में है, वो आईबी की रिपोर्ट आती है कि जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया सरदार पटेल से इस्तीफा दिलवा के और श्यामा प्रसाद मुखर्जी और बाकी लोगों से और सरदार बलदेव सिंह को मंत्रिमंडल से हटवाकर खुद मंत्री बनना चाहते थे जयप्रकाश नारायण और ये दूसरे लोग, और कहीं ना कहीं इसके पीछे नेहरू की शह थी।
हम्म।
नेहरू गांधी की हत्या का इस्तेमाल करके सरदार पटेल को निशाने पर लेना चाह रहे थे, क्योंकि उस समय जयप्रकाश नारायण कहीं और नहीं रुके थे, वो नेहरू के घर में रुके हुए थे।
जी। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो मणिबेन की पटेल, मणिबेन पटेल जो सरदार पटेल की बेटी है, उनकी डायरी में लिखा हुआ है ये कि सरदार पटेल ने पत्र लिख के फिर इस्तीफा दे दिया सरदार पटेल ने गांधी की हत्या के बाद, मैं बचाने में नाकाम हो गया, ले लो मेरा इस्तीफा।
हम्म।
और इन्होंने दुख जाहिर किया कि जो लोग मेरे इस्तीफे की मांग कर रहे हैं वो आपके घर में रुके हुए हैं पंडित जी, जयप्रकाश नारायण नेहरू के घर में रुके हुए थे।
हम्म। हम्म।
तो फिर नेहरू ने उनको अपने घर छोड़ने के लिए कहा और फिर सरदार पटेल को इस्तीफा वापस लेने के लिए मनाया।
हम्म।
तो मतलब इस तरह की हो रहा था ना गांधी की हत्या के बाद, लेकिन गांधी की हत्या के पहले बचाने की कोशिश नहीं हुई।
हम्म, बिल्कुल।
तो ये बड़ी विसंगतियां हैं इस केस में, ये सामने आना चाहिए और ये बहुत जानबूझकर छुपाई जाती हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि ये कोई आ, सात तालों के अंदर छुपा राज था जो मैं निकाल कर लिया है। ये आराम से कोई भी ठीक ठाक रिसर्चर हो निकाल के ला सकता है, लेकिन लाए कौन?
हम्म। जी।
क्योंकि अब ये बताएंगे तो फिर तो गुनहगार कोई और साबित हो जाएगा ना।
जी, जी, बिल्कुल।
मतलब गोडसे की तीन गोलियां थी, वो तो गोलियों ने मारा, लेकिन वो गोलियां चली कैसे, वो चल कैसे गई, वो पहुंच कैसे गया वहां तक?
हम्म। हम्म। जी, जी।
उसको तो 22 जनवरी को गिरफ्तार कर लेना चाहिए था जी आपको।
बिल्कुल।
तो ये सब बात कोई करता नहीं है, इनके एजेंडा है इसके पीछे।
हम्म। हम्म। तो आपकी ये बुक आई, उसके बाद इसका रिएक्शन कैसा हुआ जर्नलिस्ट्स में और हिस्टोरियंस में?
मतलब आपने दुखती रग पे हाथ रख दिया।
<laughs> बताइए सर।
मैं 20 साल जर्नलिज्म किया, जिसमें आपको मालूम है, बोला भी मैंने पहले, और भगवान की कृपा से सारे देश के बड़े चैनल्स पे काम किया ठीक ठाक।
हम्म। जी।
क्योंकि आप एक फील्ड में 20-22 साल गुजार लेते हो एक अच्छे चैनल्स पे, तो आपका एक अच्छा एक सर्कल बन जाता है।
जी।
तो जो मेरे प्रकाशक हैं जनसभा वाले पुनीत जी, तो उनको लगता था कि वो Prakhar Shrivastava एक journalist है, टीवी में ठीक ठाक काम किया हुआ है, इसकी जब पुस्तक आएगी तो खूब लोग समीक्षा छापेंगे मीडिया वाले ना, क्योंकि ये तो खुद इन्हीं की बिरादरी का है।
हम्म।
तो अभिजीत जी, आ, मेरा जो पहला बॉयकॉट हुआ इस पुस्तक को लिखने के बाद, बायकॉट, वो मेरी बिरादरी बिरादरी ने किया, मेरी जर्नलिस्टिक बिरादरी ने किया, मेरी मीडिया के साथियों ने किया।
बॉयकॉट, अच्छा।
मतलब मेरी जब पुस्तक आई तो एक बहुत बड़ा मीडिया हाउस है, तो उसने खुद होके बोला कि प्रखर हम तुम्हारी पुस्तक की समीक्षा छापेंगे।
हम्म।
तो मैंने बोला कि ठीक है, मैंने देख लो उसको, पढ़ लो। तो उसमें एक पॉइंट है, मैं जब बताना आपको बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो आपको पढ़ना चाहिए, पूरी बा, बात नहीं बताऊंगा फिर लोग राज खुल जाएगा।
हाँ, हाँ।
ये इंक्वायरी में सामने आता है वो सच, क्योंकि पुलिस के बयानों में जो पुलिस बयान देती है इन गोडसे वगैरह के, उसमें सामने आता है कि एक महिला थी जो गांधी के कैंप में थी, मतलब गांधी के साथ रहती थी और वो गोडसे और इनसे मिली हुई थी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ऐसा मदनलाल पाहवा जो बम फोड़ा था जिसने, उसने अपने बयान में कहा कि एक महिला है जो मुझे, वो मदनलाल पाहवा कहता है कि गोडसे ने मुझे ये बताया है कि एक महिला है जो गांधी के कैंप में है और गांधी के साथ रहती है, वो गांधी की सारी जानकारी गोडसे को देती है।
हम्म, हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
ये अपने पुलिस रिकॉर्ड में उसने पुलिस को दिए बयान में पाहवा ने बोला।
ठीक है।
और पाहवा ने ये बात डॉक्टर जैन को भी बताई। डॉक्टर जैन ने बोला कि गांधी को कैसे मार दोगे? बोला हमारी एक साथी है, महिला साथी, वो गांधी के साथ रहती है। दो जगह बोला उसने, पुलिस के बयान में बोला, कोर्ट की कार्रवाई के अंदर ये बात आई।
ठीक है। अच्छा।
और पाहवा ये भी कहता अपने बयान में कि वो जब 20 जनवरी का हमला करने गए तो गांधी के पास से उठकर एक औरत सफेद साड़ी में गोडसे के पास आई, मराठी में दोनों में दोनों के बीच में बातचीत शुरू हुई।
हम्म।
मैं पास में खड़ा था, गोडसे ने मुझे साइड में जाने के लिए बोल दिया कि तुम आपटे के पास जाओ।
ठीक है।
तो एक महिला का जिक्र आता है मेरी पुस्तक में जो गांधी के पास थी और गोडसे के साथ उसका संपर्क पे था।
हम्म।
ये पुलिस की जांच में आता है।
ठीक है।
अब ये इसकी आगे जांच क्यों नहीं हुई, वो महिला कौन थी, हो सकता है पाहवा ने झूठ बोला हो, हो सकता है पुलिस ने मारकर उससे झूठ बोला।
हम्म
अगर पाहवा ने झूठ बोला तो क्यों बोला, और पुलिस ने अगर उससे मारकर ये बुलवाया तो पुलिस किस महिला को फंसाना चाहती थी, और सही में वो महिला थी तो वो कौन महिला थी, जांच होना चाहिए थी।
जी जी।
तो खैर वापस मुद्दे पर आते। तो ये पुस्तक जब उस पत्रकार के पास पहुंची, मेरे साथी पत्रकार के पास, बहुत बड़ा मीडिया हाउस मेरी पुस्तक की समीक्षा छापने की कोशिश, छापने की तैयारी कर रहा था अपनी वेबसाइट में, वो बड़ा चैनल भी है और उसकी एक बड़ी वेबसाइट भी है। तो उसको ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट लगा कि यार ये तो एंगल है प्रखर, मतलब वो एक महिला भी थी। मैंने कहा ये पुलिस इंक्वायरी के अंदर सामने आता है, उस महिला का जिक्र आता है और फिर उस महिला के कहीं बात नहीं होती। तो बोले यार मैं इसी के आधार पर समीक्षा लिखता हूँ। मैं एज you wish लिख सकते हो। उसने पूरी समीक्षा भी लिख ली। और आखिरी में जिस दिन मेरी पुस्तक का विमोचन होने वाला था, समीक्षा छपने वाली थी, वो समीक्षा छापने से उस वेबसाइट के संपादक ने इनकार कर दिया। मैं जानता हूँ कौन था।
अच्छा। अच्छा।
और उसने आधार दिया कि नहीं यार ये तो ऐसा हुआ ही नहीं होगा, ऐसा हो नहीं सकता। अरे भाई कोर्ट के एविडेंस हैं, पुलिस का जो रिकॉर्ड है, जो पुलिस ने मदन लाल पाहवा का बयान है उसके अंदर ये बातें लिखी हुई हैं। जो बातें मैंने लिखी हैं वो कोर्ट की इंक्वायरी के अंदर, कोर्ट के अंदर चार्जशीट पेश की गई है उसके अंदर है, बयानों के अंदर है, कपूर कमीशन में है। लेकिन आप मान के चल रहे हो कि नहीं ऐसा, ये तो उस तरह है ना कि आपने आंखें बंद कर ली है कि नहीं ये तो हुआ ही नहीं हुआ होगा, ऐसी किसी ने कोई बात ही नहीं की होगी, ये तो कहीं से भी लिख दिया गया। अरे भाई बैठा हूं और एक, एक साल होने आ गया, लॉ कोर्ट में खींचो मेरे को, घसीटो कोर्ट में, खुला चैलेंज करता हूं कि अगर मैंने लिखा है, अगर कोई एविडेंस मेरा दिया गलत है, लॉ कोर्ट में लो मेरे को, लगाओ प्रतिबंध लगाने की बात करो मेरी पुस्तक पे। तो मैं जो कह रहा हूं ना कि पहला जो मैं जिस बहिष्कार बाइकॉट का मैंने सामना किया अपनी बिरादरी से किया।
अच्छा।
मेरे इस मीडिया जो लोग मुझे जानते थे, मेरी पुस्तक की समीक्षा एक या दो जगह को छोड़ के कहीं नहीं छपी। और मैंने कहा कि ठीक है, मुझे तुम्हारी जरूरत भी नहीं है, मैं तुम्हारे पास गया भी नहीं था, मुझे तुम्हारी जरूरत भी नहीं है, इसलिए मैंने किसी कहीं किसी पे प्रेशर नहीं डाला। मैं बोल भी सकता था, शायद मजबूरी में दो आंखों की लाज जिसको कहते हैं ना, वो छाप भी देते, लेकिन मैंने किसी को नहीं कहा। तो मेरी ये मेरी शुरुआत होती है मेरी पुस्तक लिखने के बाद।
अच्छा।
पुस्तक लिखने के पहले मेरे ऊपर कई दबाव डाले गए, बहुत दबाव दबाव डाले गए कि नहीं तुमको नहीं लिखना है, तुम मत लिखो इस पुस्तक को।
हम्म।
वो मेरे भला चाहने वाले लोग थे, साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल किया गया कि पुस्तक मैं ना लिखूं।
अच्छा।
लेकिन इवन मैंने आखिरी समय तक अपने मेरे बड़े भाई से भी बात छुपा के रखी, वो भी उन्होंने कहा था कि उनके ऊपर भी प्रेशर डाला गया, मेरे बड़े भाई पर भी।
अच्छा।
आ, वो इंदौर में रहते हैं, जर्नलिस्ट है सीनियर, तो उन पर भी ये दबाव कुछ लोगों ने डाला कि अपने भाई को रोको, ये पुस्तक ना लिखे वो।
हम्म।
तो मेरे बड़े भाई ने बोला, तो मुझे लगा कि मैं क्यों उनको फालतू तनाव दूं, तो मैंने कहा कि ठीक है मैं नहीं लिखूंगा। तो पंद्रह दिन पुस्तक जब तक छप रही थी तो किसी को जानकारी दी कि पुस्तक छप रही है, प्रिंटिंग प्रेस में जा चुकी है।
अच्छा। हम्म।
और पंद्रह दिन पहले मैंने अपने भाई को फोन लगाया, मैंने कि भैया आपको आना है इस तारीख को। बोले क्यों दिल्ली क्यों आना है? मैंने पुस्तक का विमोचन है। तो वो हंस दिए, बोले तू तुम नहीं माने ना? <laughs> मैंने कि नहीं माना मैं। बोले अच्छा ठीक है मैं आ जाऊंगा। वो आए, उनका मेरे जीवन में बहुत बड़ा योगदान है, जो भी हूँ उनकी बदौलत हूँ, अपने बड़े भाई की बदौलत।
हम्म।
तो प्रतीक श्रीवास्तव के बिना मैं कुछ नहीं हूँ, मेरे बड़े भाई हैं वो।
जी।
तो वो आए, साथ दिया, तो बड़ा प्रेशर एक बनाया गया, क्योंकि आप इस विषय को छू के अछूत हो जाते हो अपनी, आपको ऐसा मान लिया जाता है कि आप, अब जब वो पुस्तक आ गई, लोगों ने पढ़ी, तो लोगों को लगा नहीं यार ये तो फैक्ट्स है।
हम्म। हम्म।
फिर कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको लगा कि नहीं ये तो अब इसने लिख के फंस गया ये, अब इसको हम घेरेंगे, तो उन्होंने क्रॉस चेक किया। अब क्रॉस चेक करके अब नेशनल आर्काइव में जो सच है उसको तो बदल नहीं दोगे जाकर, रिकॉर्ड्स को तो दर्ज है, वहां पर भी वो निकला।
जी। हम्म।
तो इस तरह से पुस्तक शुरू हुई। फिर पहला संस्करण बीस दिन में ही खत्म हो गया, हम आउट ऑफ स्टॉक हो गए। हमने तो सोचा ही नहीं था कि हम, हमने तो उतना पब्लिश ही नहीं करवाई थी बुक, हमें लगा कि, क्या कितना लोग पढ़ेंगे।
अच्छा। हम्म।
बीस दिन में आउट ऑफ स्टॉक हो गई बुक। फिर हमने आनंद फानंद के अंदर फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, अब पांचवा संस्करण आने वाला है।
क्या बात है।
तो मतलब एक समय अमेजन की जो all language all category book है उसमें इकतीसवें नंबर पे पहुंच गई थी, थर्टी फर्स्ट नंबर पे। और हिंदी की टॉप हंड्रेड में हिंदी की एक भी बुक नहीं थी, और सिर्फ हेराम उस समय हिंदी की इकलौती बुक थी पहली सौ पुस्तकों के अंदर।
अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो ये बड़ा अचीवमेंट था मेरे लिए। बहुत लंबे समय तक इंडियन हिस्ट्री कैटेगरी में नंबर वन बनी रही, डेढ़ दो महीने, दो महीने।
बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद टॉप टेन में बहुत दिन तक रही, अभी भी बीच बीच में टॉप टेन में आ जाती है अमेजन में।
हम्म।
मतलब ऐसा रिस्पॉन्स जिसकी मैंने कल्पना नहीं की थी। मतलब मेरे लिए सबसे चौंकाने वाला ये था कि एक बिहार से एक व्यक्ति ने मुझे एक तस्वीर भेजी, उसके घर में प्लास्टर नहीं था।
हम्म।
आप और हम भी जब छह सौ रुपए की पुस्तक है, आप और हम भी जब छह सौ रुपए की पुस्तक लेते हैं तो हम सोचते हैं कि अरे कंटेंट इस लायक है कि नहीं है।
सोचते हैं। जी।
उस व्यक्ति को शायद भरोसा रहा होगा, मुझे वो फॉलो करता रहा होगा सोशल मीडिया, जिसके घर में प्लास्टर नहीं है वो एक छह सौ रुपए की पुस्तक पढ़ रहा है, वो खुश होकर अपने तस्वीर खींचकर मुझे वो उसने फेसबुक मैसेंजर के थ्रू तस्वीरें भेजी। ऐसे बहुत लोगों ने तस्वीरें भेजी, मतलब शायद चार सौ पाँच सौ लोगों ने मेरे को अलग अलग गाँव से, अलग अलग शहरों से, छोटे बड़े विदेशों से तस्वीरें आई। मैं शेयर भी करता रहा उनको जितनी मुझसे हो सकी।
जी।
तो जो रिस्पॉन्स मुझे मिला, और मुझे रिस्पॉन्स जो लग रहा था कि आ, मुझे इनसे मिलेगा उनसे नहीं मिला, मुझे उन लोगों से मिला जिनके लिए मैं सोचता ही नहीं था कि यार ये पुस्तक खरीदेंगे भी।
जी जी।
तो बहुत मतलब मतलब ये मतलब पहली बार आप जीवन में पुस्तक लिख रहे हैं और उसको ये रिस्पॉन्स मिले तो मतलब सब भगवान की कृपा है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। आ, कोई प्लान से दूसरे भाषा दूसरे किसी भाषा में इसको प्रकाशित करने का?
हाँ, मराठी के अंदर पुस्तक आ चुकी है और मराठी में इसका अनुवाद सच्चिदानंद शेवड़े जी ने किया है, जो जाने माने साहित्यकार है।
अच्छा। जी।
और बड़ी आश्चर्य की बात है कि उन्होंने खुद मुझे एक दिन अंडमान से फोन किया, वो वीर सावरकर पर कथा भी सुनाते हैं, राम कथा भी सुनाते हैं, कि मैंने पुस्तक पढ़ी है, मैं इसका अनुवाद करना चाहता हूँ।
हम्म।
तो मैं उनका नाम सुन के मैं, आप मेरी पुस्तक का अनुवाद करेंगे?
हाँ।
बोला हाँ मैं पुस्तक का अनुवाद करना चाहता हूँ।
हम्म।
मैंने कि मुझसे सौभाग्य की बात क्या हो सकती है कि मैं एक ही पुस्तक मैंने अपने पूरे जीवन में लिखी है, पहली है ये, और वो पचास पुस्तकें लिख चुके हैं और बहुत बड़े साहित्यकार है मराठी के।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म।
तो ये उल्टा है, नॉर्मली अनुवाद करने वाला, वैसे तो मेरा अनुवादक मुझसे बहुत सीनियर है और उन्होंने उसको मराठी में अनुवाद किया है और उसका भी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, लोग उसको पढ़ रहे हैं।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इसके अलावा कन्नड़ और बांग्ला में काम शुरू हो चुका है, अंग्रेजी अनुवाद इंग्लिश ट्रांसलेशन भी शुरू चल रहा है।
हम्म।
तो मेरे को लगता है कि अगले साल की शुरुआत तक, मतलब दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में इंग्लिश वर्जन भी इस बुक का आ जाएगा।
चलिए Prakhar ji, thank you very much हमसे बात करने के लिए। बहुत ही बहुत ही interesting.
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत
All the best for the for the translations. Thank you very much.
thank you sir, thank you sir.
धन्यवाद। Hope you enjoyed the conversation. Please share this on your Twitter, INSTAGRAM, and WhatsApp so that this podcast reach, reaches a wider audience.